प्रधानमंत्री मॉरिसन, ऑस्ट्रेलिया और भारत के ट्रेड मंत्री और हमारे साथ जुड़े दोनों देशों के सभी मित्रगण, नमस्कार। एक महीने से भी कम समय में आज मैं अपने मित्र स्कॉट के साथ तीसरी बार रूबरू हूं। पिछले हफ्ते हमारे बीच वर्चुअल समिट में बहुत प्रोडक्टिव चर्चा हुई थी। उस समय हमने अपनी टीम्स को economic cooperation and trade agreement पर बातचीत शीघ्र संपन्न करने का निर्देश दिया था।
इस न्यूज़ के बारे में भी आप लोगों से बात करूंगा अभी। उससे पहले आज का डिस्कशन स्टार्ट करेंगे एक शानदार मोटिवेशनल कोट के साथ में। ये जो कोटेशन है ये आप लोगों के मन को एक बड़ी ही बेहतरीन तरीके की शांति देने का काम करेगी। मतलब क्या है कि जिंदगी में हम लोग कई बार कई सारी चीजें ऐसी करते हैं कि हम लोग दिखावे के लिए चीजें करते रहते हैं, ठीक है, कि लोगों को ऐसा लगे कि यार हम लोग ऐसे हैं, लोग हमारे बारे में ऐसा सोचे कि हम लोग ऐसे हैं। वो वाली जिंदगी जो होती है ना, वो बिल्कुल फेक जिंदगी होती है। आप लोगों को कभी भी मन की तसल्ली और शांति देखने को नहीं मिलेगी। पर लेकिन अगर कुछ चीजें आप लोग ऐसे करें जो रियलिटी में आप लोगों को अंदर से खुशी मिलती है, और चाहे वो किसी को पता हो चाहे किसी को नहीं पता हो, आप लोगों को कोई फर्क नहीं पड़ता है उससे, तो वो वाली जिंदगी जो है वो हमेशा आप लोगों को मन की शांति देकर जाएगी। जैसे कि जिंदगी में कुछ नेक काम ऐसे भी होने चाहिए जिनका सिर्फ खुद के सिवा कोई दूसरा गवाह ना हो। यानी कि अगर आप लोगों को लगता है कि हाँ यार ये काम आप लोगों को करना चाहिए, और ये किसी को दिखावे के लिए नहीं कि हाँ हम लोग दिखाएंगे, सोशल मीडिया पर पोस्ट करेंगे या फिर वो सब चीजें होगी। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि वो सब गलत चीजें, अच्छी चीजें, इससे कई सारे लोग और वो काम करने के लिए एक तरीके से उत्साहित होते हैं कि हाँ यार ऐसा कुछ करना चाहिए। जैसे ब्लड डोनेट करके आ रहे हो आप लोग पोस्ट करते हो, पेड़ पौधे के एक सैंपल्स लगा रहे हो आप लोग पोस्ट करते हो, किसी को किताबें दे रहे हो आप लोग पोस्ट करते हो, सब चीजें सही है। पर लेकिन मैं एक ऐसी चीज की बात कर रहा हूँ कि लगे कि नहीं यार ये किसी को बताना नहीं है, ठीक है। आप लोग किसी भी ऐसे इंसान की हेल्प कर दो, किसी भी तरीके से जीव जंतु की हेल्प कर दो, ठीक है। जैसे कि छत पर पानी रख देना, जैसे गर्मी आ रही है तो आप लोग क्या कर सकते हैं, ये किसी को बताने की जरूरत नहीं कि हाँ हम लोग ऐसा कुछ कर रहे हैं, पर लेकिन सोचो दिल को कितना सुकून मिलेगा कि जब कुछ चिड़िया हैं इस तरीके से पानी पी रही हैं आप लोगों का रखा हुआ पानी, ठीक है। कई बार मैं इस तरह की चीजें आप लोगों ने देखी होगी तो देखने के बाद भी तसल्ली मिलती है, ठीक है। आप लोग इस तरीके से बोल सकते हैं। तो ये कुछ ऐसी चीजें हैं, किसी कोई पर्टिकुलर पर्सन है, कोई पर्टिकुलर बच्चा है, जैसे मैंने एक बार बोला था एक बच्चे के द्वारा, अभी कुछ दिनों पहले एक सब्जी बेचने वाले होते हैं, उनके लिए जो खासकर रोड पर बैठे रहते हैं रोड साइड, तो उनकी जो बच्ची थी उनको किताबें दी गई उनके द्वारा, ठीक है। और उनके द्वारा मुझे शेयर की गई पिक्चर और बोला कि सर आपसे शेयर करना है और किसी को बताना मत, ठीक है। तो ये इस तरह की चीजें भी कई बार आप लोगों को देखने को मिलती हैं। तो ये अपने दिल की तसल्ली के लिए बात की जा रही है, ऐसा नहीं किसी को बताना है किसी को दिखाना है वो फिर चीजें आगे देखने को मिलेगी, नहीं, अपने लिए बस ओनली। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है जिसको आप लोग देखिएगा। जिंदगी में आप लोगों को तसल्ली चाहिए, सुकून चाहिए, तो मुझे लगता है कि उससे बड़ा गहना कोई है अगर आप लोग रियलिटी में चीजों को समझना चाहते हैं तो, ठीक है।
तो जो न्यूज़ है वो कई सारी डिस्कस करेंगे। आज है संडे, संडे को फंडे बनाते हुए थोड़ा सा स्टडी डे भी बनाएंगे। पर आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जो कि आप लोगों को देखने को मिलेगी, जो कि रिसेंटली अभी काफी ज्यादा कंट्रोवर्सी भी यहाँ पर क्रिएट हो गई है। अभी यहाँ पर अगर आप लोग जाएंगे महाराष्ट्र के अंदर तो वहां पर जो राज ठाकरे साहब हैं उनके द्वारा कुछ ऐसे कमेंट किए गए जिसके चलते काफी बड़ी कंट्रोवर्सी जो है वो क्रिएट हो रही है। इनके द्वारा बोला गया जो मस्जिद के ऊपर जो लाउड स्पीकर लगा होता है वो लाउड स्पीकर जो है सारी स्टेट में जो है वो हटा देना चाहिए, और अगर ऐसा नहीं किया गया तो ये क्या करने की बात कर रहे हैं, ये बोलेंगे कि हम हनुमान चालीसा जो है हर एक मॉस्क के सामने अपना जो है बेसिकली लाउड स्पीकर लगाकर बजाएंगे। तो ये यहाँ पर एक काफी बड़ी कंट्रोवर्सी क्रिएट हो रही है जिसके चलते यहाँ पर कई सारे लोग जो हैं वो चीजों को क्रिटिसाइज भी कर रहे थे। इनके द्वारा कई सारी बातें यहाँ पर बोलेगी कि कौन कौन क्या क्या कर रहे हैं, कई सारी जो पॉलिटिकल पार्टी पर इनके द्वारा यानी एक तरीके से निशाने साधे गए, और इसी के साथ में और भी कई सारी बातें बोलेगी और कुछ डेवलपमेंट की बातें की कि इनके द्वारा उत्तर प्रदेश के अंदर अच्छा खासा डेवलपमेंट चल रहा है। तो ये बोल रहे हैं कई सारे लोग कि पॉलिटिकल मुद्दे को उकसाने की कोशिश की जा रही है, ठीक है। देखिए कई सारे राज्य में अभी इलेक्शन आप लोगों को देखने को मिलेंगे, ठीक है, तो उसके चलते भी कई सारे ऐसे इश्यूज देखने को मिलेंगे, तो इनको इग्नोर किया जाए। पर हाँ, काम की चीज क्या हो सकती है कि जब भी कोई रिलीजन के बारे में बात करें तो आप लोग कुछ नहीं करना है, बीइंग ए सिटीजन और being a student Indian polity आप लोग को जाकर उठानी है, और जो राइट टू रिलीजन है यहाँ पर उसका थोड़ा सा रिवीजन कर लेना है, जो आर्टिकल 25 से लेके आर्टिकल 28 अनुच्छेद में आप लोगों को देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये कुछ ऐसी चीजें हैं जो आप लोगों को हमेशा कोई भी ऐसा इशू देखने को मिले तो आप लोगों को अपने काम की चीजें उसमें देखनी है, ना कि ये कर क्या रहा है हो क्या रहा है उसके बारे में बात करना है, ठीक है। यहाँ पर एक काफी इंपॉर्टेंट जो न्यूज यहाँ पर निकल कर आ रही है, ये बात करेंगे किसके बारे में, पाकिस्तान के बारे में। पाकिस्तान के अंदर जो है अभी रिसेंटली काफी कुछ इश्यूज देखने को मिल रहे हैं, जैसा मैंने आप लोगों को बताया भी था, तो उसी के चलते मैं आप लोगों को कुछ बातें बताता हूँ। पाकिस्तान के जो आर्मी चीफ है ऐसी बातें बोले तो ये रियलिटी में एक बात बोल सकते हैं कि बड़ी बात है यहाँ पर। उनके द्वारा पाकिस्तान के आर्मी चीफ के द्वारा बोला गया कि पाकिस्तान के जो आर्मी चीफ है वो कह रहे हैं कि इंडिया के साथ में बात करनी चाहिए, ठीक है। और कहीं ना कहीं यहाँ पर ये जो बातें निकल कर आ रही है ये इनके द्वारा नहीं है, ये बोला गया कि कहीं ना कहीं चाइना जो है वो अपना रोल प्ले करने की कोशिश यहाँ पर कर रहा है। पर लेकिन दूसरी साइड में इनकी जो पॉलिटिक्स है वो काफी ज्यादा गरमाई हुई है। अभी यहाँ पर इमरान खान साहब के द्वारा बोला गया कि मुझे 3 ऑप्शन दिए गए हैं, ठीक है, या तो तुम रेजिग्नेशन कर दो, या फिर नो कॉन्फिडेंस वोट आएगी, या फिर इलेक्शन। तो इसके चलते इनके द्वारा बोला गया कि प्रोटेस्ट किया जाएगा, यानी कि ये अपनी गद्दी छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। अगर आप लोगों को याद हो, थोड़े लंबे समय से अगर मेरे साथ में आप लोग कनेक्टेड है, तो मैंने आप लोगों से स्टार्टिंग में ही जब पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर साहब चुनकर आए थे, इनकी जो पहली वाइफ थी उनके द्वारा कमेंट किया गया था, मैंने आप लोगों को बताया था। उनके द्वारा बोला गया था कि इनके द्वारा मतलब काफी मतलब उल्टी सीधी बातें बोली गई थी पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर को, और बोला गया था कि इस इंसान की कोई औकात नहीं है, जो आर्मी है वो यहाँ पर बेसिकली इस इंसान को चुनकर लेकर आई है, और जिस इंसान की जो है बेसिकली खुद की कोई औकात नहीं और कोई और उसको चुनकर लेकर आए, फिर अगर उसी के खिलाफ वो है बेसिकली अगर कुछ बातें बोलने लगे तो फिर वो है इसको उठाकर भी फेंकेंगे, ठीक है। यानी कि आर्मी के हाथ का पपेट इसको बोला जा रहा था इमरान खान को। और अभी भी देखने को भी ऐसे ही मिल रहा है, जैसी आर्मी के साथ में इनके रिलेशन जो है बिगड़े, तुरंत इनकी जो है बेसिकली गद्दी इनके नीचे से निकाल ली गई। तो अभी उसी के चलते यहाँ पर इशू देखने को मिल रहा है। अभी यहाँ पर पाकिस्तान के अंदर आने वाले टाइम में भी और कई सारे मुद्दे आप लोगों को नजर आएंगे। तो ये कुछ बेसिक चीजें हैं जिसके बारे में आप लोग समझ सकते हैं, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोग आइडिया रखिएगा, काफी एक तरीके से आने वाले टाइम में न्यूज में देखने को मिल सकता है। तो आप लोगों को पता तो होना चाहिए कम से कम क्या चल रहा है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि रटना है बिल्कुल बैठकर, पर हाँ पड़ोसी देश में चल क्या रहा है वो नहीं कहते अपने मोहल्ले में भी देख लेते हैं लोग के चल क्या रहा है, तो इतना कम से कम अंदाजा आप लोगों को होना चाहिए, ठीक है। ये बेसिकली बात की जा रही है नॉर्थ ईस्ट के बारे में कि नॉर्थ ईस्ट जो है वो पार्ट है मेन स्ट्रीम का, तो किरण रिजिजू साहब के द्वारा ये बातें बोली गई। और अभी arm force special power act को लेकर भी नॉर्थ ईस्ट जो है वो काफी ज्यादा न्यूज में आ गया है। तो नॉर्थ ईस्ट के बारे में आप लोगों को कई सारी बातें पता होनी चाहिए। जो बेसिक नॉर्थ ईस्ट के डेवलपमेंट के बारे में अगर कोई आप लोगों से बातें करे तो आप लोगों को पता होना चाहिए। और कई सारे क्वेश्चन भी यहाँ से पूछे जा चुके हैं नॉर्थ ईस्ट के बारे में। तो जो आसाम है यहाँ पर A for Assam normally और N for north east बोल देते हैं। तो ये आप लोगों के लिए डेवलपमेंट के बारे में, सेंटर स्टेट रिलेशन के बारे में, गवर्नमेंट पॉलिसीज के बारे में, सोसाइटी के बारे में अगर बात करें तो यहाँ से कई बार क्वेश्चन आते हैं और नॉर्थ ईस्ट काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो नॉर्थ ईस्ट के बारे में कुछ मैं बातें आप लोगों को एक्सप्लेन करने वाला हूँ जो कि आप लोग काफी ज्यादा फायदा पहुंचाएगी और आप लोग उसको कनेक्ट भी कर पाएंगे अच्छे से, और एग्जाम में भी आप लोगों को बहुत सारे क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं। कभी मैथ बेस्ड क्वेश्चन बन जाते हैं तो कभी आप लोगों से और कई सारे क्वेश्चन बन जाते हैं। आसियान के साथ में भी अगर हम लोगों को कनेक्टिविटी करनी है तो नॉर्थ ईस्ट काफी इंपॉर्टेंट है। तो बहुत सारी बातें मैं आप लोगों से डिस्कस करने वाला हूं। पहले आप लोगों को मैप दिखाता हूं, उसके बाद में आगे बढ़ेंगे। अगर यहाँ पर दिक्कतें देखने को आप लोगों को मिलने लगेंगी तो फिर कहीं ना कहीं जो हमारा जो रिलेशन रहता है आसियान ग्रुप के साथ में, जो हमारा रिलेशन रहता है यहाँ पर बेसिकली अगर जाएंगे आप लोग बे ऑफ बंगाल के अंदर में, वो कहीं ना कहीं इंपैक्ट होता हुआ नजर आएगा। तो क्वेश्चन आप लोगों से क्या पूछा जा सकता है कि क्या इंपॉर्टेंस है यहाँ पर नॉर्थ ईस्टर्न रीजन की इंडिया के लिए। तो ये कुछ बातें मैं आप लोगों को बताने वाला हूं जो कि आप लोगों को सुनकर काफी अच्छा लगेगा। और ये इससे क्वेश्चन भी पूछे जा चुके हैं, जैसा मैंने अभी बताया EPFO के अंदर, स्टेट पीसीएस के अंदर इससे डायरेक्ट क्वेश्चन बने थे। सबसे पहले बात करें तो स्ट्रेटेजिकली काफी इंपॉर्टेंट लोकेशन है, यानी कि अगर नॉर्थ ईस्ट को आप लोग देखोगे तो इतनी अच्छी लोकेशन है यहाँ पर ये कि कहीं ना कहीं अगर यहाँ से हम लोग जाएंगे यहाँ पर आसियान कंट्री के साथ में, जिसमें टोटल मिलाकर 10 मेंबर हैं, उसमें म्यांमार भी एक मेंबर है, तो सारी कंट्री के साथ में हमारे रिलेशन जो है वो अच्छे हो पाएंगे। तो एक तो सबसे इंपॉर्टेंट मुद्दा आप लोगों को ये देखने को मिलेगा, ठीक है। इसी के साथ में अगर बात करेंगे यहाँ पर आगे चलकर हम लोग देखते हैं यहाँ पर एक लिंक रहता है साउथ ईस्ट एशिया के साथ में। हम लोगों ने एक पॉलिसी लेकर आए थे जिसको बोलते थे हम लोग लुक ईस्ट। लुक ईस्ट का मतलब क्या था कि हम लोग को ईस्ट की साइड में देखना है, यानी कि हमारी जो कंट्री है वो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल रही है और ये हमारा ईस्टर्न रीजन हो गया, तो ईस्ट की साइड में हम लोग को देखना है। और यहाँ पर अगर बात करेंगे वेस्ट, तो यहाँ पर वेस्ट की साइड में देखेंगे तो पहले लुक ईस्ट पॉलिसी हो गई, यानी कि पहले देखो, फिर हो गया लुक ईस्ट को यहाँ पर भी प्राइम मिनिस्टर मोदी जी के द्वारा इसको एक्ट ईस्ट कर दिया। अब क्या मतलब है कि एक्ट करो, यानी कि काम करो, भतेरा देख लिया, ठीक है, यानी कि बहुत देख लिया, अब थोड़ा काम भी कर लो यार, देख देख के थके नहीं क्या अभी। तो फिर आप लोग को ये एक्ट ईस्ट पॉलिसी बनती हुई यहाँ पर नजर आ जाती है।
तो लुक ईस्ट को यहाँ पर एक्ट ईस्ट में कन्वर्ट कर दिया गया नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में। तो ये यहाँ पर बेसिकली आप लोगों को मुद्दा देखने को मिला। तो ये यहाँ से हमारी कनेक्टिविटी बढ़ रही है और इस पर्टिकुलर रीजन में हम लोग जब कनेक्टिविटी बढ़ाते हैं तो हमारा डेवलपमेंट अच्छा चलता है। इस रीजन के लोगों के लिए यहाँ पर ये फायदेमंद भी रहता है ग्राउंड लेवल पर। इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप लोग देखेंगे काफी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। नेचुरल जो रिसोर्सेज है यहाँ पर लगभग 34% कंट्री के आप लोगों को पानी जो है यहां से निकल कर आएगा और 40% जो हाइड्रल जो यहां पर पोटेंशियल है वो आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगा। तो इसलिए काफी इंपॉर्टेंट ये रीजन है। एक डायरेक्ट क्वेश्चन एग्जाम में आप लोगों से बन जाता है, याद रखना। सिक्किम जो है यहां पर इंडिया का फर्स्ट ऑर्गेनिक राज्य स्टेट भी आप लोगों को यहां से देखने को मिला। टूरिज्म के पोटेंशियल के पॉइंट ऑफ से डायरेक्ट कोई कई सारे क्वेश्चन पूछ ले आते हैं आप लोगों से, जैसे काजीरंगा नेशनल पार्क कहां पर है, ठीक है, तो आप लोग बोलोगे आसाम के अंदर। फेमस किस लिए है, वो है वन हॉर्न राइनोज के लिए, ठीक है। इसी के साथ में मानस नेशनल पार्क हो गया, ठीक है, नामेरी हो गया, ओरेंग हो गया, इसी के साथ में यहाँ पर दिब्रू सिको हो गया, ये आसाम के अंदर आप लोगों को सारे देखने को मिलेंगे। और मैच करने के लिए भी आ जाते हैं स्टेट पीसेस की अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं। नामधप्पा ये पूछा गया था एग्जाम में प्रीलिम्स के अंदर में यूपीएससी के द्वारा, ठीक है। तो नामधप्पा ये आप लोगों को अरुणाचल प्रदेश में देखने को मिलेगा। कैबुल लैमजो ये आप लोगों को मणिपुर में देखने को मिलेगा। और कंचनजंगा ये सिक्किम के अंदर में है और ये एक चीज के लिए और फेमस है, आप लोगों को पता है। अगर मैं आप लोगों से बात करूं यहाँ पर यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट के बारे में आप लोगों को पढ़ाया मैंने कई बार, तो आप लोगों को ये बताना है जैसे यूनेस्को की जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट होती है उसमें कौन सी कैटेगरी में इसको रखा गया कंचनजंगा नेशनल पार्क को, और एक लोती कैटेगरी में इस कैटेगरी में एक लोती ये साइट आप लोगों को देखने को मिलेगी, इसीलिए कई बार एग्जाम में क्वेश्चन बनता है, ठीक है। तो बताइएगा इसके बारे में, फिर कल आंसर बताऊंगा तो आप लोगों को बता ही दूंगा। कल्चर के लिए यहाँ पर काफी सिग्निफिकेंस है, इसके बारे में आप लोग याद रखिएगा, खासकर अगर ये रीजन देखा जाए। हॉर्नबिल फेस्टिवल अभी बहुत ज्यादा न्यूज में था, इसको कैंसिल भी किया गया, ये सेलिब्रेट नहीं किया गया। जब यहाँ पर जो हमारी कंट्री की जो आर्मी है उनसे जो गलती हुई उसकी वजह से यहाँ पर कई सारे लोगों की जान गई, तो उसकी वजह से यहाँ पर ये न्यूज में था। इसी के साथ में पान लिसोबोल ये यहाँ पर आप लोगों को सिक्किम के अंदर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो कई सारे ऐसे आप लोग यहाँ पर एक तरीके से फेस्टिवल भी सेलिब्रेट किए जाते हैं, तो अलग अलग एरिया में यहाँ पर इनके बारे में आप लोग याद रख सकते हैं। अब इंपॉर्टेंट मुद्दा यहाँ पर क्या है, इंफ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड कई सारे इनिशिएटिव है यहाँ पर। एक तो भारतमाला परियोजना है। भारतमाला परियोजना के बारे में आप लोगों को पता होगा कि हमारी कंट्री का जो नॉर्दर्न वाला रीजन है उसको कनेक्ट करने की बात की जा रही है गुजरात से लेकर नॉर्थ ईस्ट वाले रीजन में, तो ये भारतमाला प्रोजेक्ट है। तो भारतमाला प्रोजेक्ट में जो नॉर्थ ईस्ट वाला रीजन है वो काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो उसके साथ में कनेक्टिविटी के बारे में बात की जाती है, तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। लगभग यहाँ पर 5300 किलोमीटर नॉर्थ ईस्ट रीजन में भी यहाँ पर ये इंप्रूवमेंट करने की बात की जा रही है, तो इसके चलते नॉर्थ ईस्ट वाला रीजन काफी इंपॉर्टेंट हो गया। ये मैंने कई बार अभी रिसेंटली डिस्कस किया है आप लोगों से, जो हमारी करंट अफेयर वाली वीडियो आती है 8:30 बजे शाम को, उसमें मैंने डिस्कस किया था कि रीजनल जो हमारी कंट्री में आज के डेट में जो उड़े देश का आम नागरिक, तो रीजनल कनेक्टिविटी की जो यहाँ पर स्कीम है उड़े देश का नाम नागरिक उनको उड़ान की जो स्कीम है यहाँ पर, तो उसमें नॉर्थ ईस्ट को कनेक्ट करने की बात की जा रही थी ताकि अफोर्डेबल यानी कि सस्ती सर्विस यहाँ पर मिल सके, तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर इसके लिए भी था। यहाँ पर कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट कई सारे हैं, जैसे कलादान के ऊपर क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया। कालादान यहाँ पर एक मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट था, यहाँ पर कालादान मल्टी मॉडल ट्रांजिट ये आप लोगों को ट्रांसपोर्ट प्रोजेक्ट यहाँ पर देखने को मिला, जिसका एम था कि नॉर्थ ईस्ट को यहाँ पर कोलकाता के साथ में कनेक्ट किया जा सके, कहां से, सितवे पोर्ट के थ्रू। अब आप लोगों को समझ में आएगा कि म्यांमार के अंदर इतनी सारी उल्टी सीधी हरकतें चल रही हैं, हम लोग बोल क्यों नहीं रहे हैं, क्यों? क्योंकि <coughs> सॉरी, सॉरी यार, क्योंकि आप लोगों को देखने को मिलेगा कि म्यांमार के अंदर यहाँ पर सितवे पोर्ट है। इस सितवे पोर्ट का यूज करते हैं हम लोग अपने नॉर्थ ईस्टर्न रीजन के साथ में कनेक्ट करने के लिए और कोलकाता के साथ में। कल को चलकर यहाँ पर चाइना, जैसे यहाँ पर भूटान में बैठा होता है चुम्बे वैली के पास में, अगर यहाँ पर कल को चल के चाइना ने कुछ हरकतें कर दी और हमारा कनेक्शन जो है वो लैंड वाला रूट यहाँ पर तोड़ दिया, हम लोग नॉर्थ ईस्ट में अगर नहीं जा पा रहे हैं तो हम लोग क्या कर पाएंगे, हम लोग ऑल्टरनेटिव ढूंढ रहे हैं यहाँ पर, यानी कि पानी से चले जाएंगे। इसीलिए हम लोग बांग्लादेश के अंदर से कई सारे जो पुराने रेल लिंक थे जब अंग्रेजों के द्वारा बनाए गए थे, जब बांग्लादेश इंडिया का पार्ट हुआ करता था, उनको फिर से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। इसलिए बांग्लादेश के साथ में हमारे इतने अच्छे रिलेशन बनाकर हम लोग को रखने पड़ते हैं, क्योंकि कल को चलकर अगर कोई भी दिक्कत हो गई तो बांग्लादेश भी अगर यहाँ पर पाकिस्तान जैसी हरकतें अगर करने लगा तो फिर हमारी कनेक्टिविटी और ज्यादा दिक्कतें पड़ जाएगी नॉर्थ ईस्ट वाले रीजन के साथ में। और इसीलिए हम लोग ऑल्टरनेटिव ढूंढ रहे हैं कि पता चला कल को बांग्लादेश भी हरकतें कर दे, चाइना ने हरकतें कर दी, बांग्लादेश ने हरकतें कर दी, तो हम लोग एक और रास्ता बना रहे हैं। तो ये एक और रास्ता आप लोगों को देखने को मिलेगा सितवे पोर्ट म्यांमार के थ्रू। इसीलिए म्यांमार के अंदर इतनी सारी हरकतें चलने के साथ साथ भी हम लोगों ने कभी भी म्यांमार के खिलाफ जो है वो आवाज नहीं उठाई है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट मुद्दा आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं कि आखिर क्या इशू रहते हैं यहाँ पर, इंडिया जो है वो क्यों यहाँ पर म्यांमार के खिलाफ नहीं बोलता है। तो अब आप लोग ये समझ में आ गया होगा कि मुद्दा क्या निकलकर यहाँ पर आता है, ठीक है। आगे चले, यहाँ पर जो रूट है यहाँ पर एक काफी इंपॉर्टेंट जिसको बोलते हैं BCIM, इससे भी क्वेश्चन पूछे गए हैं कई बार। इसको बोलते हैं आप <coughs> क्या हो गया, इसको बोलते हैं यहाँ पर बांग्लादेश, चाइना, इंडिया और म्यांमार। तो ये यहाँ पर एक इकोनॉमिक कॉरिडोर बनाने की बात की जा रही थी, जिसके चलते यहाँ पर कनेक्ट किया जा रहा है कोलकाता को यहाँ पर कनमिंग के साथ में। तो ये कहां पर है, ये चाइना है, ठीक है। तो हमारा कोलकाता जो है वो कमीने लोगों के साथ में कनेक्ट किया जा रहा है, यानी कि चाइना के साथ में, ठीक है। मतलब कनमिंग कमीने याद रखना, ठीक है। तो कुनमिंग करके कमीने करके जो भी आप लोगों को सुटेबल लगे, एग्जाम में याद आना चाहिए, भूल मत जाना, ठीक है। नहीं कहते बचपन का प्यार मेरा भूल नहीं जाना था, तो ये बचपन का क्वेश्चन है, इसको भूल मत जाना। तो यहाँ पर मांडले जो है ये बेसिकली आप लोगों को देखने को मिलेगा कहाँ पर, ये है म्यांमार के अंदर में। और यहाँ से तो ढाका भी आप लोग याद रख लीजिएगा वैसे, जो कि बांग्लादेश से कनेक्ट होगा। तो इस तरीके से कोलकाता से एक ये प्रोजेक्ट हो गया, कोलकाता से दूसरा ये प्रोजेक्ट मैंने आप लोगों को बता दिया, और एक प्रोजेक्ट मैंने सागरमाला परियोजना के बारे में बता दिया। तो ये सारी कनेक्टिविटी हम लोग नॉर्थ ईस्ट को आगे लेकर चलने की बात पर यहाँ पर करते हैं, ठीक है। तो काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। आगे बात करें यहाँ पर नॉर्थ ईस्टर्न रीजन जो है उसके लिए विजन 22 हम लोगों ने बनाया था यहाँ पर कि कैसे डेवलपमेंट करना है नॉर्थ ईस्ट के रीजन के लिए। तो डिफरेंट उसके लिए मिनिस्ट्री भी यहाँ पर लाई गई हमारे द्वारा, डोनर मिनिस्ट्री जिसको बोलते हैं ministry of development of north eastern region. तो ये 2004 ये स्टैब्लिश की गई थी 2001 में, और फिर इसको एलिवेट किया गया फुल मिनिस्ट्री के तौर पर बेसिकली 2004 में, जब एक नई मिनिस्ट्री बन गई। अच्छा हाँ भाई साहब, एक पूरी मिनिस्ट्री होनी चाहिए इस रीजन को देखने के लिए, ताकि ढंग से इस रीजन को लेकर चल सके। इसी के साथ में डिजिटल नॉर्थ ईस्ट विजन 2022 आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा, जिसके चलते डिजिटल टेक्नोलॉजी का भी हम लोग इनहेंसमेंट कर रहे हैं, ठीक है। और बाकी मैंने आप लोगों को बताया था जो डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से बन जाते हैं, याद रखिएगा आर्टिकल 244 के तहत जब आप लोग बात करते हैं तो ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल भी कई सारी आप लोगों को यहां पर देखने को मिलती है, यानी खुद को उनको अधिकार दे रखे हैं नॉर्थ ईस्ट वाले रीजन में कई सारे एरिया को कि अपने लोकल डिसीजन आप लोग अपने आप लेकर चल सकते हैं, ठीक है। तो ये कई सारी इंपॉर्टेंट बातें हैं हमारे जो नॉर्थ ईस्ट वाले रीजन के लिए। छठा शेड्यूल है हमारे संविधान के अंदर में, जो कि आसाम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम को अलग से यहाँ पर ट्राइबल एरिया को अपने हिसाब से उनको लेकर चले उसके लिए अधिकार देते हैं। क्यों? क्योंकि 73rd जो जो बेसिकली कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हमारे द्वारा किया गया था then संविधान में संशोधन करके यहाँ पर पंचायती राज सिस्टम को, वो यहाँ पर उस लेवल पर इंप्लीमेंट नहीं हो पाता है क्योंकि ट्राइबल कम्युनिटी बहुत ज्यादा है, आदिवासी लोग बहुत ज्यादा हैं, तो उसके चलते ये चीजें देखने को मिलती हैं। और इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर यह, जहां ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल बन जाती है यहाँ पर इस तरीके से, वहां पर पार्लियामेंट या फिर स्टेट की पावर खत्म हो जाती है, वहां पर या तो गवर्नर की पावर चलती है और या फिर प्रेसिडेंट की पावर चलती है। इनके हिसाब से यहाँ पर काम आप लोग को देखने को मिलेगा। और छठा शेड्यूल मैंने आप लोग को बताया था यहाँ पर, ये याद रखिएगा, यहाँ पर बारदोलई कमेटी जो है आप लोगों को कभी नहीं भूलनी है, ये इसके द्वारा रिकमेंड किया गया था कि इसको आप लोगों को लेकर चलना है। क्यों? क्योंकि ये जो रीजन है ट्राइबल कम्युनिटी, उनकी खुद की कल्चर होती है, तो उनकी कल्चर पर कोई इंपैक्ट नहीं पड़ना चाहिए। तो ये भी नॉर्थ ईस्ट वाले रीजन में काफी सारी चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी, तो इसलिए आप लोगों को इसको लेकर जरा सा भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए।
एक एनालिसिस यहाँ पर किया जा रहा है जो कि काफी इंपॉर्टेंट है, खासकर जब से रसिया और यूक्रेन के बीच में वॉर चल रही है, तो उसकी वजह से यहाँ पर जो गेहूं है उसकी अवेलेबिलिटी और उसका प्राइस जो है वो काफी ज्यादा ऊपर नीचे आप लोगों को होता हुआ नजर आ रहा था, क्योंकि रसिया जो है वो one of the biggest exporter है यहाँ पर दुनिया में गेहूं का, जो कि आप लोग यहाँ पर देख भी पा रहे होंगे। तो इसके चलते यहाँ पर काफी सारी चीजें आप लोगों को देखने को मिली। आप लोगों को याद होगा यहाँ पर मैंने बताया था कि गेहूं का प्राइस जो है वो काफी ऊपर नीचे यहाँ पर हो रहा था, खासकर जब स्टार्टिंग के फेज में थी यहाँ पर लड़ाई, तो यहाँ से गेहूं का प्राइस जो है वो यहाँ से बढ़कर ऊपर यहाँ पर पहुंच गया था। तो इसके चलते भी काफी ज्यादा न्यूज में यहाँ पर आ गया था। तो मैं आप लोगों को कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन बताऊंगा यहाँ पर कि हमारे देश से कहाँ कहाँ पर गेहूं वगैरह बेचे जाते हैं, इसी के साथ में क्या क्या कंडीशन है यहाँ पर, रसिया किसको बेचता है, ये सारी बेसिक इन्फॉर्मेशन आप लोगों से पूछी जा सकती है। और यहाँ पर थोड़ा सा मैं बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन भी आप लोगों को बताऊंगा अपनी कंट्री के बारे में, गेहूं की क्या कंडीशन है, क्या हम लोग दुनिया में गेहूं का व्यापार कर सकते हैं और किस तरीके से यहाँ पर ये कैसी क्रॉप है, कहाँ कहाँ पर क्या उगाई जाती है, और नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के बारे में कुछ मैं आप लोगों से बातें करने वाला हूँ। यानी कि एक अच्छा कॉन्सेप्ट है जिससे क्वेश्चन बनने के चांसेस भी हैं और काफी ज्यादा न्यूज में भी है बार बार। तो एक एक पॉइंट यहाँ पर आप लोगों से डिस्कस करूंगा। अगर आप लोगों को लगता है कि यहाँ पर इससे नोट्स बनाने, तो नोट्स आप लोग बना सकते हैं, ये भी आप लोगों के लिए काफी फायदेमंद रहेंगे। ठीक है, कुछ इंपॉर्टेंट चीजें आप लोग देखिए कि इंडिया मोस्ट जो वीट है वो कौन कौन से देश को जाते हैं। तो सबसे ज्यादा तो बांग्लादेश को हम लोग बेचते हैं सबसे ज्यादा, फिर श्रीलंका को जाते हैं, यूएई को, फिलीपीन को, Indonesia, Nepal, Yemen, Qatar, South Korea, Oman. तो ये वो देश हैं जिनको हम लोग अपना गेहूं बेचते हैं। तो ये एक मोटा मोटा सा आइडिया आप लोग रखेगा, इन देशों को हम लोग अपना गेहूं बेचा करते हैं। अब यहाँ पर इन देशों को तो हम लोग गेहूं बेचते हैं, और सोचो अब उन देशों को जिनको रसिया और यूक्रेन गेहूं बेचा करते थे, अब वहां पर वो गेहूं नहीं बेच पाएंगे, तो उन देशों को भी हम लोग आने वाले टाइम में गेहूं बेच सकते हैं, क्योंकि रोटियां जो है वो सब खाना पसंद करते हैं। पसंद क्या, बेसिकली कई सारे लोग ऐसे हैं जिनका बिना रोटी के काम नहीं चलता है, कई सारे लोग ऐसे हैं जो चावल खा के जिंदा रह लेते हैं, पर कई सारे लोग ऐसे हैं जो बिना रोटी के काम नहीं चलते हैं। ठीक है, जिनमें से मैं भी एक हूँ नॉर्मली देखा जाए तो। <laughs> मतलब हाँ, ये ऐसी चीज है कि खा तो कुछ भी लेता हूँ, पर लेकिन अगर बात करें मुझे एक महीने तक रोटी नहीं मिलेगी, चावल ही चावल खाने, तो थोड़ा सा टफ हो जाता है। ठीक है, हालांकि पहले बहुत ज्यादा था ये जब घर पे रहा करते थे, पर लेकिन जैसे जैसे बाहर रहना स्टार्ट कर दिया और वो चीजें हो गई तो वो आदतें छूटनी स्टार्ट हो जाती है फिर, तो अब चीजें नॉर्मल हो चुकी है काफी हद तक। ठीक है, पहले तो ऐसा था कि बिना रोटी के काम नहीं चलेगा। हमारे घर में आज की डेट में भी ये चीजें रहती हैं, जो अगर रोटी बनाएंगे तो चावल भी, मतलब चावल बनेगा तो साथ में रोटी भी बनती है। ठीक है,
क्योंकि जो है रोटी की आदत पड़ी हुई है खाने की। <laughs> बेसिकली ऐसी चीजें आप लोग बोल सकते हो। आपने देखा कि कई बार ऐसा होता है कि चलो चावल बना लेते हैं आज रोटी रहने देते हैं। हालांकि अब चीजें थोड़ी थोड़ी चेंज हो रही हैं, पर लेकिन पहले नॉर्मली ऐसी चीजें देखने को मिला करती थी और गाँव के लोगों में नॉर्मली आप लोगों की चीजें नजर भी आ जाती हैं। शहर में चीजें काफी हद तक चेंज रहती हैं, वो एक अलग बात है। आप लोगों की क्या राय है इसके बारे में आप लोग अपनी राय बता सकते हैं। रसिया जो है वो वर्ल्ड में सबसे ज्यादा वीट एक्सपोर्ट करता है, यानी कि दुनिया में जितना जो चावल एक्सपोर्ट किया जाता है उसमें से, सॉरी चावल नहीं गेहूं एक्सपोर्ट किया जाता है, उसमें से 18% अकेला रसिया एक्सपोर्ट करता है। रीजन क्या है, रसिया का जो एरिया है दुनिया में सबसे बड़ा है अगर बात करेंगे रसिया के बारे में, पर लेकिन रसिया के अंदर जो है पॉपुलेशन काफी कम है, यानी कि उग तो ज्यादा रहा है और खाने वाले कम है, तो इसका मतलब क्या हो गया, तो बेचेंगे सीधा सीधा। और दूसरे नंबर पर चाइना सबसे ज्यादा प्रोड्यूस करता है और तीसरे नंबर पर इंडिया सबसे ज्यादा प्रोड्यूस करता है। यूक्रेन जो है वो अमंग टॉप 5 एक्सपोर्टर है दुनिया में, यानी कि यूक्रेन अगर आप लोगों से पूछ ले कौन कितना एक्सपोर्ट कर रहा है, रसिया और यूक्रेन को मिला दे तो दुनिया का 1/4 यानी कि 1/4 गेहूं जो है वो यूक्रेन और रसिया एक्सपोर्ट करते थे। तो सोचो यहां पर दुनिया में से 1/4 एक्सपोर्ट जो है वो खत्म हो गया और अब यहां पर जो लोग जो है दूसरे वो एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो सबसे ज्यादा रसिया एक्सपोर्ट करता है, फिर यूएसए, फिर कनाडा। ये वो देश आप लोगों को देखने को मिलेंगे जिनका एरिया तो काफी बड़ा है पर लेकिन पॉपुलेशन ज्यादा नहीं है, तो इसके बेस पर यहां पर ये इतना खा नहीं पाते हैं तो फिर उसको बेचते ही हैं। फ्रांस और यूक्रेन तो टॉप 5 एक्सपोर्ट करने वाले देश हैं, जबकि टॉप 5 अगर प्रोड्यूस करने में चाइना और इंडिया दूसरे तीसरे नंबर पर है, पर लेकिन एक्सपोर्ट तो कर ही नहीं पाएंगे। क्यों? क्योंकि दुनिया में सबसे ज्यादा पॉपुलस कंट्री कौन सी है, चाइना, और दूसरे नंबर पर है इंडिया। तो अपने ही देश में मतलब इतने सारी पॉपुलेशन है तो उनका ही पेट भर जाए तो बड़ी बात है यहाँ पर ये। अभी इजिप्ट जो है वो वर्ल्ड में सबसे ज्यादा बिगेस्ट इंपोर्टर है, सबसे ज्यादा अगर कोई इंपोर्ट कर रहा है तो वो इजिप्ट इंपोर्ट कर रहा है यहाँ पर ये, ठीक है। और तुर्की जो है वो बिगेस्ट एक तरीके से स्पेंड करता है रसिया और यूक्रेन से खरीदने में। लगभग 74% जो तुर्की के अंदर यहाँ पर गेहूं आते हैं वो यहाँ पर कहां से आते हैं, वो रसिया और यूक्रेन से आते हैं। तो तुर्की की तो खस्ता हालत हो जाएगी यहाँ पर, आप लोग समझ सकते हैं, उसको तो कोई ऑल्टरनेटिव ढूंढना पड़ेगा। हमारा देश जो है वो सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है गेहूं का, ठीक है। आप लोगों को देखने को मिलेगा अराउंड 13.5 जो वर्ल्ड का टोटल प्रोडक्शन है वो आप लोगों को देखने को मिलेगा। इंडिया का जो प्रोड्यूस है यहाँ पर अगर बात करें तो 107, यहाँ पर जो 107 मतलब एक तरीके से 107 जो मीट्रिक टन आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिला एनुअली। और इसी के साथ में अगर बात करें इंडिया जो है वो इवन लेस देन है अगर 1 से अगर बात करें एक्सपोर्ट में हम लोग 0.14% थे, अभी यहाँ पर 0.54% हो गए। ये क्यों? क्योंकि जनता इतनी है यार, हम अपने देश का पेट पाले वही बहुत बड़ी बात है, बेचने की बात बात की है, ठीक है। तो सेंटर जो पूल है अभी हमारे पास में काफी है, कई बार तो सड़ जाता है गेहूं रखा रखा, पर लेकिन अब यहाँ पर उसको यूटिलाइज करने की बात की जा रही है, तो एक अच्छी बात आप लोग यहाँ पर बोल सकते हो, ठीक है। बाकी देखिए अगर कोई एग्रीकल्चर के बारे में आप लोगों से बातें करें ना, तो हमारे देश में ऐसा नहीं है कि काम नहीं किया गया है, ठीक है। आप लोगों ने नॉर्मली देखा होगा कई सारी चीजें काम किया था। जैसे अगर बात करें यहाँ पर एग्रीकल्चर में ग्रोथ के बारे में, तो सबसे पहले डिमांड बात करते हैं, सप्लाई बात करते हैं और पॉलिसी का सपोर्ट भी होना चाहिए, ठीक है। आप लोगों ने नॉर्मली देखा होगा जैसे जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप लाई जाती है, प्रॉपर मैकेनिज्म के थ्रू काम किया जाता है, इरिगेशन फैसिलिटी होनी चाहिए, ग्रीन रिवॉल्यूशन होना चाहिए, इरिगेशन यानी कि सिंचाई की फैसिलिटी होनी चाहिए। और ग्रीन रिवॉल्यूशन ने हमारे देश की जो कंडीशन है वो चेंज करके रख दी थी, पर लेकिन पॉपुलेशन भी है काफी ज्यादा, एक्सपोर्ट भी तभी होता है अगर पॉपुलेशन कम हो, ज्यादा देश के अंदर ना हो, और फेवरेबल एक तरीके से डेमोग्राफी होनी चाहिए, तभी जाकर हमारे एक तरीके से क्रेडिट की फैसिलिटी किसानों को मिलनी चाहिए, एमएसपी प्रॉपर मिलना चाहिए, ठीक है, प्रॉपर स्कीम आनी चाहिए और प्रॉपर एक्सपोर्ट किया जाए वीट और चावल को, तो तब आप लोगों को एग्रीकल्चर में ग्रोथ देखने को मिलेगा। इसमें सबसे बड़ा जो मुद्दा हमारे देश में रहा वो है बेसिकली ग्रीन रिवॉल्यूशन का। आप लोगों ने सुना होगा हमारी कंट्री में नारा दिया गया जय जवान जय किसान, तो उसमें पूरा फोकस था कि हम अपनी कंट्री को फोर्स को सिक्योर बनाएं और अपनी एग्रीकल्चर को सिक्योर बनाएं, क्योंकि एक टाइम ऐसा था कि यूएसए ने हमारे को एक तरीके से गेहूं दिए थे और वो गेहूं जो था वो इस दरिद्र क्वालिटी का था कि उनके वहां पे वो बेसिकली सुअर को गेहूं डाला करते थे अपने वहां पर, और वो हमारे यहाँ पर जानवरों को गेहूं खिलाने वाला उन्होंने हमको दिया था। तो दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट रहोगे तो इस तरीके की हरकतें करता हुआ नजर आएगा। तो तभी हमारी कंट्री में ग्रीन रिवोल्यूशन यहाँ पर लाया गया 1960s में। ऑब्जेक्टिव ये था कि प्रोडक्शन बढ़ाया जाए अपने देश में और दूसरे के ऊपर डिपेंडेंसी कम हो। दुनिया में दो इंसान का नाम जरूर याद रखिएगा जब ग्रीन रिवोल्यूशन के बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पर जो अगर एग्रीकल्चर फादर के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पर है ये नॉर्मन बोरलॉग, ठीक है। तो ये मेक्सिको के साइंटिस्ट थे और अपनी कंट्री के कौन है जो एग्रीकल्चर के फादर, वो है MS Swaminathan, इनका नाम जरूर याद रखेगा। तो यहाँ पर किस तरीके से हम लोग गेहूं और चावल का प्रोडक्शन बढ़ा सकते हैं उसके ऊपर यहाँ पर काम किया गया। और इंटरनेशनल लेवल पर भी एक इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है जो इस फील्ड में काम करती है, ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए। इस ऑर्गेनाइजेशन का नाम क्या है, इसको बोलते हैं international fund for agriculture development, जो कि 1977 में बनाई गई थी एक गरीबी को मिटाने के लिए, भुखमरी और इन सब चीजों को रिड्यूस करने के लिए, ठीक है। यूनाइटेड नेशन की स्पेशलाइज एजेंसी है जो कि 19 आगे चलकर यहाँ पर बात करें, यूनाइटेड नेशन जो स्पेशलाइज एजेंसी है जो कि स्टेब्लिश किया गया था, यहाँ पर एक तरीके से रिजल्ट निकला जिसका फूड जो यहाँ पर जिसको वर्ल्ड फूड कॉन्फ्रेंस बोलते हैं, ठीक है। तो 1974 में, ठीक है। तो यहाँ से फिर आगे चलकर यहाँ पर ये बनी। तो कहने का मतलब यहाँ पर ये कि प्रॉपर वे में चीजें की जाती हैं ऑल ओवर वर्ल्ड में भी, ऐसा नहीं है कि यहाँ पर ऐसे ही काम चल रहा है। और आप लोगों को पता होगा हमारे देश के अंदर भी नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए। डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाता है, एक अलग से टॉपिक आप लोगों का निकल जाता है। नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट लाया गया जिसमें हम लोग को राइट टू फूड दिया गया। आर्टिकल 21 याद रखिएगा, इंसान जिंदा रहेगा तो ही यहां पर कुछ कर पाएगा, तो राइट टू फूड का अधिकार यहां पर दिया गया, ये काफी इंपॉर्टेंट यहां पर हो जाता है, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोग जरूर याद रखिएगा। तो राइट टू फूड का जो अधिकार दिया गया यहां पर सब्सिडाइज फूड देने की बात की गई। यहां पर 2/3 इंडियन पॉपुलेशन को, यानी कि जितनी पॉपुलेशन है उसका 2/3 को यहां पर यह फायदा मिलेगा। 2013 में स्कीम को इंप्लीमेंट किया गया था। इसके अंदर कई सारी चीजें इंप्लीमेंट की जा रही थी, जैसे मिड डे मील स्कीम हो गया, इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट स्कीम हो गया, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, और यहाँ पर एक तरीके से मैटरनिटी बेनिफिट भी दिए गए, यानी कि ऐसी वुमेन जिनको जच्चा और बच्चा को ध्यान में रखते हुए काम कराया जाए। तो ये चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी, ठीक है। ये बेसिक हो गई, ये तो मैंने बाहर की चीजें बता दी कई सारी आप लोग एक्स्ट्रा, ये कहां कहां पर कितना प्रोड्यूस हो रहा है, हमारे देश में क्या क्या है, प्रीलिम्स के रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट हो गए। अब कुछ ऐसी बातें हैं जो कि अपने देश के बारे में हम लोग बात करेंगे। ग्रीन रिवोल्यूशन मैंने अभी आप लोगों को बता दिया, तो ग्रीन रिवोल्यूशन ने हमारे देश में जो बेसिकली रबी क्रॉप होती है उसके ऊपर काफी फोकस दिया, जिसमें खासकर गेहूं और चावल पर काफी फोकस दिया।
जब अगर गेहूं के बारे में बात करें, अगर नॉर्थ इंडिया से आप लोग बिलोंग करते हैं तो आप लोग को पता होगा कि एक रबी क्रॉप है यहाँ पर जो कि सर्दियों में उगाई जाती है। यहाँ पर जैसे जैसे आप लोगों ने देखा होगा नॉर्मली जैसे गन्ने की जो कटाई है वो कंप्लीट होने लगती है, तो उसके बाद में आप लोगों ने देखा होगा गेहूं का बोना यहाँ पर स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। तो इसके बाद में फिर आगे चलकर ये अप्रैल और जो मई के महीने में खासकर ये कटना स्टार्ट होता है, जो अच्छी खासी मतलब गर्मी रहती है जब ये पकता है। जो रेन की जरूरत होती है ये 75 से लेकर 100 सेंटीमीटर की जरूरत होती है। और जो मिट्टी है यहाँ पर वो basically fertile loamy clay loamy आप लोगों को देखने को मिलेगी, जो गंगा और सतलज वाले प्लेन में आप लोगों को नजर आ जाती है। तो इसलिए याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। अगर आप लोग एक किसान के परिवार से आते हैं और आप लोगों के एरिया में गेहूं उगाए जाते हैं तो ये बड़े ही एक नॉर्मल से क्वेश्चन इंटरव्यू में आप लोगों से पूछ लेंगे यूपीएससी के अंदर में। तो अगर आप लोग इनको ढंग से बता पाओगे तो अच्छी से चीजों को लेकर चल पाओगे। टॉप जो वीट प्रोडक्शन किया जाता है तो उत्तर प्रदेश हो गया, पंजाब, हरियाणा, मध्य प्रदेश, राजस्थान, बिहार और गुजरात, ये टॉप 5 राज्य हैं जहां पर गेहूं प्रोड्यूस किए जाते हैं। उत्तर प्रदेश टॉप पर है, पंजाब और हरियाणा आप लोगों को पता ही है, मध्य प्रदेश, राजस्थान, बिहार और गुजरात, तो इनके नाम आप लोग को याद रखने हैं। तो कभी कई बार इंक्रीजिंग या फिर डिक्रीजिंग ऑर्डर में अगर आप लोग को लगाने के लिए आ जाते हैं कई बार स्टेट पीसीएस के अंदर में, आप लोग फिर कंफ्यूज हो जाते हो। तो कंफ्यूज आप लोग को बिल्कुल भी नहीं होना है भाई, इनको थोड़ा सा याद रखिएगा, ठीक है। तो यार इसको थोड़ा सा अपना देख लिया करो, इस तरीके की जो चीजें होती हैं। आगे बात करता हूँ यहाँ पर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। यहाँ पर वीट के बारे में अगर कोई आप लोगों से पूछ ले तो हमारी कंट्री में कई सारी स्कीम चलाई गई इससे रिलेटेड, जैसे micro management mode of agriculture, national food security mission, इसी के साथ में राष्ट्रीय कृषि विकास योजना, तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। और हमारे देश में नॉर्थ इंडिया और यहाँ पर इसी के साथ में नॉर्थ वेस्ट के अंडर में काफी बड़ा रोल प्ले करता है अगर वीट के बारे में बात करें खाने के तौर पर। और ये एक तरीका अनाज की जो फसल है यहाँ पर गेहूं, ये बिल्कुल बेसिकली सेकंड है यहाँ पर अगर बात करें चावल के बाद में, यानी कि सबसे ज्यादा जो चावल खाए जाते हैं आप लोगों को पता होगा कोस्टल एरिया में काफी लार्ज स्केल पर और मैक्सिमम लोगों को। अच्छा आप लोगों से पूछूं गेहूं खाना ज्यादा पसंद करते हो, गेहूं मतलब गेहूं नहीं मतलब रोटी, ठीक है। और दलिया भी आप लोग खा सकते हो, गेहूं का दलिया भी अच्छा लगता है, वो आप लोगों को जैसे जैसे गर्मी आती है तो ठंडा भी रहता है, ठीक है। ओट्स वगैरह का दलिया आप लोग खा सकते हो। ये कुछ ऐसी डाइट है जो मेरी एक तरीके से मतलब मेरी लाइफ का काफी बड़ा पार्ट रहती है, जैसे गेहूं का दलिया हो गया, ठीक है, और इसी तरीके से ओट्स वगैरह हो गया, ठीक है, साबूदाने की खीर हो गई। ये सारी चीजें ऐसी रहती हैं जिनको लाइफ में आप लोग अपना पार्ट बना सकते हैं। इससे आप लोगों की बॉडी में भी ठंडक रहेगी और खासकर आप लोगों की हेल्थ भी अच्छी रहेगी। और ये इतना भी नहीं कि बहुत महंगा होता है, सस्ते भी रहते हैं, आसानी से आप लोगों की पॉकेट पर भी ज्यादा नेगेटिव इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। तो मोटे मोटे तौर पर बोलो तो आम के आम और गुठलियों के दाम, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं।
अगर कोई आप लोगों से पूछे कि यहाँ पर एक पर्टिकुलर कोई पर्सन है और उसको एक चूहे ने काट लिया और उसकी डेथ हो गई, आप लोग क्या लगेगा कि हाँ ऐसा थोड़ी ना होता है, चूहे के काटने से इंसान मर जाता है, ठीक है। पर लेकिन रियलिटी में मैं आप लोगों को बताऊं, एक पर्टिकुलर एक टर्म आप लोगों ने सुना होगा, उसका नाम है कोमोर्बिडिटी। कोमोर्बिडिटी मतलब एक तरीके से एक इंसान को कोई और बीमारी है और फिर उसको दूसरी बीमारी हो जाए तो उस इंसान की जो बेसिकली वनरेबिलिटी है, उसकी डेथ जो होने के चांसेस हैं वो बढ़ जाते हैं अगर इसके बारे में बात की जाए तो। इसी के चलते आप लोग यहाँ पर चीजों को समझ सकते हैं कि कोमोर्बिडिटी के बारे में जब भी बात की जाती है तो इसका मतलब यह है कि वो इंसान जो है वो ऑलरेडी दिक्कत में है और आगे और ज्यादा दिक्कतें यहाँ पर देखने को मिलेंगी। तो इसी के चलते यहाँ पर ये कुछ बातें मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ जिसके बारे में आप लोगों को याद रखना है। देखिए बेसिकली होता क्या है, अभी कोविड-19 के चलते बहुत सारे लोगों की डेथ हुई, पर लेकिन डायरेक्टली वो कोविड-19 की वजह से डेथ नहीं थी, वो बीमार थे कई सारे लोग किसी और बीमारी के, किसी को अगर सांस की बीमारी थी तो उसकी डेथ जो है वो कहीं ना कहीं बिल्कुल होनी ही होनी थी अगर उसको कोविड-19 की बीमारी हो गई है। किसी को अगर कोई किडनी की बीमारी लिए बैठा है, कोई दूसरी बीमारी साथ में चल रही है, तो वो क्या कर रहा था, वो इम्यून सिस्टम को और ज्यादा बेकार कर दे रहा था। तो इसी के चलते माना जाता है कि अगर किसी को कोई बीमारी है और फिर एक और बीमारी अगर ऊपर से निकल के आ गई तो वो इंसान जो है उसकी डेथ हो सकती है। इसी के चलते यहाँ पर भी अभी ये पर्सन जो है ये किडनी रिलेटेड और यहाँ पर बेसिकली रेस्पिरेटरी रिलेटेड बीमारी से जूझ रहे थे, और जैसे यहाँ पर चूहे ने काटा फिर इंसान की डेथ होगी, तो फिर बोल दिया कि चूहे की काटने की वजह से डेथ हो गई। तो यहाँ पर ये ऐसी सिचुएशन आप लोग देखते हैं। तो कई सारी ऐसी कंडीशन बनती है, अगर कोई बीमार है ऑलरेडी इंसान तो कोशिश करो कि उसको ज्यादा से ज्यादा प्रोटेक्ट करके रखो, क्योंकि चांस हो जाते हैं कि अगर कल को कोई ऐसी सिचुएशन बने तो और ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। तो ये एक छोटी सी ऐसी इंफॉर्मेशन थी अवेयरनेस के पॉइंट ऑफ से, ताकि अपने नियर और डियर वन जो भी आप लोग के आसपास के जो लोग हैं उनको आप लोग प्रोटेक्ट रख सको, ठीक है। तो इसके बारे में एक छोटी सी इंफॉर्मेशन दी, ठीक है। वैसे तो इसके बारे में आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूं, पर फिर से यहाँ पर एक बार बता देता हूं। अभी इंडियन आर्मी जो है वो रशियन की ये है मैन पोर्टेबल, जो मैंने बताया ना, जो कंधों पर ले जाकर बेसिकली जो बंदूक है उसको यूज करने की बात यहाँ पर की जा रही थी। तो यहाँ पर न्यू मैन पोर्टेबल जो एयर डिफेंस सिस्टम है रशिया का, जिसका नाम था यहाँ पर एगेला एस, तो ये शॉर्ट रेंज वेपन जो है वो इंडियन आर्मी में अभी आप लोगों को देखने को मिलेगा। अभी मैंने आप लोगों को यहाँ पर सेम उसी टाइम पर जब ये एगेला के बारे में पढ़ाया था, मैंने आप लोगों को बेसिकली यूएसए वाले के वेपन के बारे में बताया था। तो यूएसए का वेपन क्या था ये आप लोगों को बताना है। देखता हूं कौन कौन बताता है, क्योंकि उस टाइम पर मैंने इसके बारे में भी आप लोगों से डिस्कस किया था, तो उसके बारे में भी आप लोगों को पता होना चाहिए। ये काफी डिटेल में बताया था और ये काफी एक ऐसा वेपन है जिसको कंधे पर ले जाकर आसानी से यूज किया जा सकता है और काफी लार्ज स्केल पर यहाँ पर रशिया के द्वारा ये वेपन यूज किया गया, सॉरी यूक्रेन के द्वारा ये वेपन यूज किया गया, और इसकी वजह से रशिया के काफी सारे सोल्जर को इन्होंने नुकसान भी पहुंचाया, ठीक है। तो उसके चलते यहाँ पर ये बातें देखने को मिल रही है। ओके, एक सेकेंड, ये जो न्यूज़ है ये बहुत इंपॉर्टेंट है और कल पूरे दिन जो है ये यहाँ पर न्यूज़ में बनी रही काफी डिटेल में। यहाँ पर इसके बारे में कई सारी बातें आप लोगों को देखने को मिली और आगे इसके बारे में आप लोगों को एडिटोरियल भी देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो इसी के चलते मुझे लगा इसके बारे में आप लोगों को एक ओवरव्यू देता हूँ। इंडिया और ऑस्ट्रेलिया की डील के बारे में बात की जा रही है। बोला जा रहा है कि यहाँ पर जो आने वाले टाइम में आप लोग को डबल किया जाएगा जो बायलैटरल ट्रेड है। देखिए, जब भी कोई बायलैटरल शब्द यूज करता है ना, तो इसका मतलब होता है कि दो देश आपस में मिलकर काम कर रहे हैं। ट्राइलेटरल का मतलब होता है कि तीन देश आपस में मिलकर काम कर रहे हैं। मल्टीलेटरल का मतलब होता है कि कितने भी यहाँ पर देश हो सकते हैं। तो ये ऐसी टर्म्स होती हैं जिसके बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए। अभी यहाँ पर इंडिया और ऑस्ट्रेलिया जो है वो एक काफी अच्छे इकोनॉमिक पैक्ट में यहाँ पर अभी एंट्री कर रहे हैं, जिसके चलते आने वाले टाइम में काफी कुछ चीजें आप लोगों को देखने को मिलने वाली है। तो इसी के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। इसका नाम है यहाँ पर क्या, इसका नाम जो दिया गया है वो है economic cooperation and trade agreement, जिसको यहाँ पर ECTA आप लोग बोलते हैं। तो यहाँ पर economic cooperation and trade agreement जो है आने वाले टाइम में इंडिया और ऑस्ट्रेलिया को और ज्यादा करीब लेता हुआ नजर आएगा। हर एक फील्ड में हम लोग आगे बढ़ते हुए नजर आएंगे। आप लोगों को पता है ऑलरेडी क्वाड में जो है हमारे साथ में ऑस्ट्रेलिया जुड़ा हुआ है, जापान और यूएसए इंडिया के साथ में ऑस्ट्रेलिया है। मालाबार एक्सरसाइज में अगर आप लोगों से कोई बोले तो वहां पर भी आप लोगों को बेसिकली ऑस्ट्रेलिया हमारे साथ में नजर आएगा।
इसी के साथ में खासकर आज की डेट में ऑस्ट्रेलिया की भी चाइना के साथ में नहीं बनती है जैसे हमारी नहीं बनती है, तो इसके चलते भी आप लोगों को यहाँ पर काफी सिग्निफिकेंस एक पार्टनरशिप दोनों कंट्री के बीच में देख सकते हैं। तो एक म्यूचुअल कॉन्फिडेंस और ट्रस्ट भी आप लोगों को देखने को मिलता है जब यहाँ पर दोनों कहते हैं कि एक तरीके से दोनों का दुश्मन एक ही है, तो क्यों ना हम लोग दोनों दोस्त बन जाए। इंडो पैसिफिक रीजन में यहाँ पर काफी बड़ा रोल प्ले करेंगे चाइना को टैकल करने के लिए। यहाँ पर सप्लाई चेन जो रेजिलिएंट की बात मैंने की थी आप लोगों से, उसमें इंडिया, ऑस्ट्रेलिया और इसी के साथ में जापान जो है वो मिलकर काम कर रहे हैं, जिससे कि यहाँ पर चाइना को टैकल किया जा सके आने वाले टाइम में। इसी के साथ में यहाँ पर काफी अच्छे लेवल पर काम करेंगे प्रोफेशनल टूरिस्ट और यहाँ पर स्टूडेंट को एक दूसरे कंट्री में भेजा जाए। और अभी यहाँ पर बेसिकली ऑस्ट्रेलिया की जो टीम है आने वाले टाइम में वो अभी यहाँ पर फाइनल कप खेलने मतलब वर्ल्ड कप में बेसिकली है, तो उसके चलते इनकी टीम को यहाँ पर बेसिकली विशेष भी दी गई प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब के द्वारा। अभी यहाँ पर मैं आप लोगों को कुछ काम की बातें बताता हूँ जिनसे एग्जाम में भी आप लोगों के लिए क्वेश्चन बन सकता है। अभी यहाँ पर इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में क्या देखने को मिला है, तो इसको बोलते हैं यहाँ पर इकोनॉमिक कोऑपरेशन और इसी के साथ में ट्रेड एग्रीमेंट यानी कि ECTA। अभी यहाँ पर सबसे बड़ा मुद्दा ये निकल कर आ रहा है जब इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बारे में बात करते हैं कि हम लोग अगर आज की डेट में डायरेक्ट ऑस्ट्रेलिया के साथ में एग्रीमेंट कर रहे हैं तो हम लोग देखिए नॉर्मली फ्री ट्रेड एग्रीमेंट की बात कर रहे थे, हम लोग एक पर्टिकुलर ग्रुप से बाहर निकल कर आए थे अभी रिसेंटली फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के नाम पर, और हम लोगों ने बोला था कि हाँ ये जरूरी था इससे बाहर निकलना, जिसमें टोटल मिलाकर 16 देश हुआ करते थे और इंडिया बाहर निकल गया था तो उससे 15 देश रह गए थे। उस टाइम पर भी आप लोगों से मैंने डिस्कस किया था कि उस पर्टिकुलर ग्रुप के अंदर में अगर फ्री ट्रेड एग्रीमेंट हम लोग साइन कर लेते हैं तो इससे आने वाले टाइम में हमारी कंट्री में किसानों को भी नुकसान पहुंच सकता है। क्यों? क्योंकि किसान जो है जो प्रोडक्ट हमारे देश में निकाल कर लेकर आते हैं वो यहाँ पर काफी सस्ते आएंगे ऑस्ट्रेलिया से, न्यूजीलैंड से, और हमको दिक्कत देखने को मिल सकती है, जैसे कि खासकर डेयरी के प्रोडक्ट होते हैं। पर लेकिन अब हम लोग क्या करें, इंडिविजुअली जाकर अलग अलग देश के साथ में एग्रीमेंट साइन कर रहे हैं। इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि हम लोग अपनी जो टर्म्स एंड कंडीशन है उसके बेस पर इनके साथ में एग्रीमेंट कर पाएंगे। तो इससे फायदा ये होगा कि हम लोग अपने हिसाब से कहां पर सही है, कहां पर गलत है, कहां पर ऊपर नीचे वो कर पाएंगे। ये जो ग्रुप था जिसमें से इंडिया बाहर निकला था, इस ग्रुप का नाम आप लोगों को बताना है, ठीक है। तो ये काफी ज्यादा न्यूज में था, मैंने बताया भी था कि प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब के द्वारा ये बोला था कि मेरी आत्मा जो है मुझे गवाही नहीं दे रही है कि मुझे ये एग्रीमेंट साइन करना चाहिए, ठीक है। तो उस एग्रीमेंट का नाम आप लोगों को बताना है। अभी अगर बात करूं यहाँ से इंडिया और ऑस्ट्रेलिया की जो कॉम्प्रिहेंसिव एंड ट्रेड जो यहाँ पर एग्रीमेंट है, इसमें कई सारी चीजें दोनों कंट्री के बीच में आप लोगों को देखने को मिलेंगी। खासकर अगर बात की जाए trade in goods and trade in services. Goods क्या होते हैं? सामान, जो भी आप लोग आज के में लैपटॉप हो गया, मोबाइल, ये सारे सामान होते हैं। सर्विसेज क्या होते हैं? जैसे मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ, टीचिंग होगी, ठीक है। हमारी कंट्री की IT service provide कराई जाती है अलग अलग देश में, ठीक है। सॉफ्टवेयर बना के सेंड करना, ये एक तरीके की सर्विस हो गई, ठीक है। तो ये तो सॉफ्टवेयर ऐसा तो होता नहीं है कि सॉफ्टवेयर को आप लोग हाथ में टच कर सकते हैं, एक तरीके का प्रोग्राम होता है, तो ये सर्विसेज हो जाती है, ठीक है। तो अभी अगर बात करें यहाँ पर ट्रेड इन गुड्स, तो जैसे कि यहाँ पर लेबर इंटेंसिव जो इंडियन सेक्टर है, जैसे कि टेक्सटाइल यानी कि कपड़ा उद्योग हो गया, ठीक है, जेम्स एंड ज्वेलरी हो गया, हमारे देश में काफी ज्यादा है, खासकर जो चीजें हैं, खासकर शादी विवाह में आप लोगों ने देखा होगा कि हम लोग जो सोने के ऊपर काफी ज्यादा डेडिकेटेड रहते हैं, तो सब चीजें, तो लेदर हो गया, फूड एंड इसी के साथ में फार्म प्रोडक्ट हो गए, तो ये सब मिलकर एक दूसरे के साथ में हम लोग व्यापार में लेकर आएंगे। ऑस्ट्रेलिया का कोयला हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट है और ऑस्ट्रेलिया का कोयला जो है वो एक उच्च क्वालिटी का आप लोगों को देखने को मिलेगा। और अगर कोयले के बारे में आप लोगों को देखना भी है यहाँ पर, तो कोयले के बारे में जाकर सर्च करना, यहाँ पर COL जो SLV पीडिया पर मैंने यहाँ पर इसके बारे में इंफॉर्मेशन दे रखी है कि यहाँ पर कोयले के बारे में कोई डाउट आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा। तो देखिए लीडिंग प्रोड्यूसर में जब हम लोग बात करते हैं तो चाइना, USA, Australia, Indonesia आप लोगों को देखने को मिलेगा। और यहाँ पर जब कोयले की क्वालिटी के बारे में बात करते हैं तो ऑस्ट्रेलिया में काफी अच्छे लेवल का जो एंथ्रेसाइट टाइप का कोयला आप लोगों को देखने को मिलता है। हमारी कंट्री में जो है वो ज्यादा अच्छा कोयला नहीं देखने को मिलता है। अच्छा और बुरा क्या होता है? अच्छा और बुरा ये होता है कि कोयले के बेस पर हम लोग ये चेक कर पाते हैं कि उसके अंदर कार्बन का कंटेंट कितना है। कार्बन जितना अच्छा होगा उतना ही ये आप लोग को अच्छा देखने को मिलेगा। तो कोयले के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दे रखी है। अगर आप लोगों को लगता है कि इसके टॉपिक में आप लोगों को डाउट है तो देख लेना, GS paper 3 के अंदर में ये मिनरल एंड एनर्जी रिसोर्सेज के पॉइंट ऑफ से आप लोग इसको कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये इन्फॉर्मेशन यहाँ पर मैंने डाली थी। बाकी यहाँ पर अगर बात करेंगे कोयले के साथ में मिनरल्स ओर्स हो गया और यहाँ पर और भी कई सारे एरिया में जैसे वाइन्स हो गया, ठीक है, तो एक अच्छी खासी लेवल पर आप लोगों को काम होते हुए नजर आएगा। इसी के साथ में यहाँ पर कई सारे और एरिया में दोनों मिलकर जहां जहां पर लगता है विस्की हो गया या फिर अल्कोहल बेवरेजेस हो गया, मिलकर काम कर सकते हैं, तो ये भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो आने वाले टाइम में और अच्छे अच्छे प्रोडक्ट खासकर जो कि नहीं एक तरीके से ड्रिंक करने वाले लोग हैं उनके लिए आप लोगों को देखने को मिलेंगे, ये बातें यहाँ पर की जा रही है। अब यहाँ पर सर्विसेज के बारे में बात करते हैं। हमारी कंट्री में अभी आप लोगों ने देखा यूक्रेन में बहुत सारे स्टूडेंट गए हुए थे, लगभग 20,000 के करीब लोगों को वापस लाया गया और मैक्सिमम उसमें से मेडिकल के स्टूडेंट्स थे। अब जैसे ही यहाँ पर वो वापस आ रहे हैं तो इसका मतलब ये समझ में आ रहा है कि हमारे देश के बहुत सारे बच्चे जो हैं विदेशों में पढ़ने जाते हैं। तो इंडियन स्टूडेंट इन ऑस्ट्रेलिया आप लोगों को देखने को मिलेगा, काफी सारे बच्चे पढ़ने जाते हैं और फिर यहाँ पर उनको वर्क वीजा की बात की जा रही है। खासकर अगर बात करें कि यहाँ पर देखिए, अगर बात करें यहाँ पर कि 2 to the 4 years अगर बात करें यहाँ पर अगर वर्क वीजा मिल जाए, इंसान कहते हैं कि हमारी कंट्री में ना मिडिल क्लास फैमिली बहुत ज्यादा रहती है और खासकर अगर कहीं किसी को पढ़ने भेजना है विदेश में अपने बच्चे को, तो वहां पर ऐसा नहीं कि सारी जो बेसिकली फीस वगैरह है आसानी से पे कर पाते हैं, तो वर्क और स्टडी पैरेलल में आप लोगों को देखने को मिलती है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट मुद्दा हो जाता है। ऑस्ट्रेलिया के बारे में अगर बात करें तो आज के डेट में बिजनेस, कम्युनिकेशन, कंस्ट्रक्शन और इंजीनियरिंग सर्विसेज में यहाँ पर काफी बड़ा रोल प्ले कर सकते हैं मिलकर दोनों। और अप्रूवल के बारे में बात करें, कई सारे फास्ट ट्रैक अप्रूवल भी यहाँ पर दिए जाएंगे, जैसे कि पेटेंटेड खासकर जेनरिक दवाई होगी, ठीक है, इसी के साथ में यहाँ पर बायोसिमिलर मेडिसिन हो गई, तो यानी कि हम लोग इस फील्ड में भी मिलकर काम कर सकते हैं। तो आने वाले टाइम में यहाँ पर चीजें अच्छे लेवल पर आप लोगों को बढ़नी स्टार्ट आती हुई नजर आएंगी। और ऐसा नहीं है ये फर्स्ट टाइम यहाँ पर चीजें आप लोगों को देखने को मिल रही है। अगर मैं आप लोगों से बात करूं यहाँ पर बायलैटरल चीजों के बारे में, तो कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक एग्रीमेंट जो है वो मई 2011 में यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिला था। तब से लेकर चीजें जो है वो आराम आराम से आगे चली, यहाँ पर चला पर लेकिन फिर आगे नहीं चल पाया, ठंडे बस्ते में रहा। फिर 2020 में यहाँ पर ज्वाइंट स्टेटमेंट निकल कर आई और कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजिक एग्रीमेंट के बारे में हम लोगों ने बातें की।
तो उस टाइम पर फिर लगा कि यार चीजों को आगे लेकर चलते हैं। 17th India Australia joint ministerial meeting देखने को मिली 2021 में, तो फिर चीजें थोड़ी सी और आगे बढ़ी और फिर से यहाँ पर CECA को फिर से लॉन्च किया गया। 2022 में अभी वर्चुअल समिट देखने को मिली इंडिया और ऑस्ट्रेलिया की, तो उसमें लगा कि अब चीजों को जो है वो आगे लेकर चलते हैं। काफी सारे इन्वेस्टमेंट के बारे में बात की जा रही है, तो ऑस्ट्रेलिया जो है वो एक काफी एक रिलायबल पार्टनर अभी हम लोग को नजर आ रहा है। आने वाले टाइम में और भी काफी ज्यादा फायदा एक दूसरे से एक दूसरे को होता हुआ नजर आएगा। तो ये काफी अच्छा एक सपोर्ट आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये इसके बारे में इंफॉर्मेशन है, कोई भी कंफ्यूजन इससे रिलेटेड आप लोग को नहीं होना चाहिए, अगर होगा तो उसको दूर कर कर ही आप लोग को आगे बढ़ना है। तो ये बेसिक कुछ चीजें हैं जो मैंने आप लोग को बता दी। बाकी यहाँ पर बात की जाए तो ये एक बेसिकली जो डे है ऑटिज्म डे, उसके बारे में बात की जा रही है। ऑटिज्म डे जो है ये हमारे देश में कल सेलिब्रेट किया गया और ऑल ओवर वर्ल्ड में सेलिब्रेट किया गया, इसके बारे में अवेयरनेस फैलाने के लिए। हालांकि जो शाम को वीडियो आती है आप लोगों की 8:30 बजे, उसमें मैंने ऑलरेडी यहाँ पर ऑटिज्म के बारे में बात कर ली है, ठीक है। तो यहाँ पर ये डे होता है, थीम वगैरह मैंने बता दी। एक और इंपॉर्टेंट बात, मंथली जो वीडियो है वो ऑलरेडी आप लोगों की अपलोड हो चुकी है। इसी के साथ में रिवीजन कर लेना आप लोग, सारी जो वीडियो है पुरानी भी, आप लोगों के माइंड में कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। तो कंप्लीट रिवीजन आप लोगों का अच्छे से हो जाना चाहिए ताकि आगे से सारी चीजें जो हैं वो आप लोगों के हाथ में रहे, ठीक है। आने वाले टाइम में और भी कई सारी चीजें आप लोग को देखने को मिलेगी। तो करंट अफेयर जो है वो काफी शानदार तरीके से आप लोग होना चाहिए, क्योंकि मैक्सिमम जब एग्जाम में आप लोग जाकर बैठते हैं तो करंट अफेयर बेस होता है आप लोगों के पेपर का, अगर ढंग से आप लोग देखोगे तो, ठीक है। ऑटिज्म जो है आप बेसिकली इसके बारे में बात की जा रही है कि 2 अप्रैल को ये डे सेलिब्रेट किया जाता है अवेयरनेस फैलाने के लिए और एजुकेट करने के लिए लोगों को ऑटिज्म के बारे में। ऑटिज्म जो है एक बच्चा जो है उस लेवल पर डेवलप नहीं हो पाता है जिस लेवल पर एक नॉर्मल बच्चा जो है वो डेवलप होता है। तो यहाँ पर उन बच्चों के लिए यहाँ पर बेसिकली बातें बताई जाती हैं कि हाँ ये ऐसा बच्चा है, इसको थोड़ा सा स्पेशल ट्रीटमेंट की जरूरत पड़ेगी अगर इसको आप लोग सोसाइटी में अच्छे से लेकर चलना चाहते हैं, तो उसी के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। तो inclusive quality education for all, इसके बारे में बात की जा रही है। और इसी के साथ में जो ग्लोबल इनइक्वलिटीज है एजुकेशन और सोसाइटी में लेकर, जो कि खासकर लोग जो विद ऑटिज्म फेस कर रहे हैं उनको कैसे टैकल करना है, ये जरूरी है। तो यानी कि एक तरीके से यहाँ पर लेकर साथ में चलना है। कई सारे बच्चे जो है स्पेशल टाइप ऑफ बच्चे होते हैं यहाँ पर ये, तो उनको उसी तरीके से आप लोगों को ट्रीट करना है। ऐसा नहीं कि यहाँ पर उनको दिक्कत हो रही है कोई चीज अंडरस्टैंड करने में या फिर कोई चीज को हैंडल करने में और यहाँ पर उनका मजाक उड़ाया जा रहा है, इससे उनके अंदर का सेल्फ कॉन्फिडेंस जो है वो काफी लो हो जाता है और ये कहीं ना कहीं फिर आगे बहुत ही गलत तरीका माहौल क्रिएट करता है। तो ये सारी चीजें जो आप लोग याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट डे है जिसके बारे में आप लोग समझ सकते हैं, ठीक है। और हाँ <clears throat> आज आप लोग की जो वीडियो आती है ना कि इंपॉर्टेंट डेज की जो भी और सारी थीम की, वो वीडियो भी आपके लोगों की आएगी, जिसमें लगभग मैं 8-10 मिनट के अंदर अंदर ही आप लोग के सारा रिवीजन करा दूंगा, ठीक है। जो भी इंपॉर्टेंट डे और थीम मैंने कवर किए थे मार्च के महीने में, तो उस वीडियो से देखिए कई बार आप लोगों का एक क्वेश्चन आसानी से बन जाता है। तो आप लोग रिवीजन के टाइम पर जो भी ऐसी चीजें होती हैं उनको अच्छे से कवर किया करो। खासकर एक तरीके से ऐसी कई सारी थीम्स जो है एग्जाम में पूछी जाती हैं, तो कोई भी डाउट आप लोगों को इसको लेकर नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट रहता है टॉपिक, जिसको आप लोग अच्छे से देखिएगा और अगर कोई भी डाउट आप लोगों को लगता है तो उसके बारे में जरूर बताना, ठीक है।
अभी यहाँ पर एक काफी इंपॉर्टेंट न्यूज निकल कर आ रही है जो कि एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा बात की जा रही है कि SARS-CoV-2 का वेरिएंट अभी देखने को मिला है जिसका नाम रखा गया XE। XE जो यहाँ पर रिकॉम्बिनेंट जो रिपोर्ट किया गया यूके के अंदर में, और ये काफी लार्ज स्केल पर यहाँ पर इंपैक्ट डालता हुआ भी नजर आ रहा है। यानी कि अगर आप लोगों को लग रहा है कोविड-19 जो है वो आप लोग की दुनिया से जा चुका है, और जैसे कि मैं अभी बाहर जाता हूँ तो देखता हूँ कोई भी मास्क वगैरह यूज नहीं कर रहे हैं, सब अच्छे से अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। अभी एक तरीके से जो कई सारे जो स्पेशलिस्ट हैं उनके द्वारा ये भी बताया गया कि जून के महीने में हो सकता है कोविड-19 की जो फोर्थ वेव आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल सकती है। अभी आप लोगों ने देखा ऑस्ट्रेलिया हो गया, ऑस्ट्रेलिया सॉरी जो चाइना हो गया, या सिंगापुर हो गया, ये इस तरीके की जो कंट्री है, कई सारी साउथ कोरिया हो गया, इनमें कोविड-19 के काफी सारे केसेस देखने को मिलते हैं और ऑलरेडी इतनी सारे वेरिएंट आप लोग को देखने को मिल रहे हैं, पर लेकिन अब तक कोई भी ऐसी प्रॉपर दवाई हमारे पास में नहीं है जिसके बेस पर हम लोग सीना ठोक कर बोल सके कि हाँ अब हम लोग को टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो ये जो वेरिएंट निकल कर आ रहे हैं इनके बारे में हम लोग को समझना पड़ेगा, ठीक है। जैसे मैंने बोला आप लोगों को यहाँ पर कि वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट और वेरिएंट ऑफ कंसर्न, इसके बारे में आप लोग याद रखिएगा। वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट होता है जब तक उसके बारे में ज्यादा कंसर्न नहीं हुआ है, पर हम को उसके बारे में जानना है, यानी कि इंटरेस्ट होता है इस इंसान के बारे में जानना कि यार इंटरेस्टेड हूं इस इंसान के बारे में जानने में। ऐसे यहाँ पर ही होता है। तो कैसे ट्रांसमिट हो रहा है, उसकी जो डिजीज की सीवियरिटी कैसी है, कितना वो इंसान पर इंपैक्ट डाल सकती है और इम्यून सिस्टम से कैसे बच सकती है वो, यानी कि बच के निकल गया है, वो कहते हैं ऐसे बोलते हैं कि थोड़ा थोड़ा सा बस छू के निकल गया, तो वो वाली बातें आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो ये सारी चीजें यहाँ पर जिसके बारे में आप लोग समझ सकते हैं। अभी कई सारे जैसे वेरिएंट ऑफ कंसर्न रहे थे अल्फा बीटा गामा, आगे चलकर फिर यहाँ पर जो बेसिकली नहीं एक तरीके से वेरिएंस ऑफ इंटरेस्ट थे पहले, फिर कंसर्न में कन्वर्ट हो गए। तो ये एक तरीके से महामारी को बुलावा देने वाली बात होती है। तो यहाँ पर अभी रिसेंटली कई सारी चीजें आप लोग को देखने को मिली, तो इसके चलते थोड़ा सा सतर्क होने की बात है। और जैसा कि यहाँ पर मैं आप लोगों को हमेशा बताता हूँ, ऐसा ही नहीं है यहाँ पर एक बच्चे के द्वारा बोला गया सर इसको SARS-CoV-2 क्यों बोलते हो, यार देखो आज नहीं आया ये बीमारी, ऑलरेडी पहले ही थी। यहाँ पर अगर बात करें सार्स यानी कि सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम, ये वायरस है, ठीक है। जैसे कि आप लोग देखते हैं एड्स के बारे में आप लोग बात करते हैं, ठीक है, एड्स होता है। और यहाँ पर अगर बात करें तो यहाँ पर इसी तरीके से आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा क्या, ये यहाँ पर बीमारी का नाम अगर बात करेंगे आप लोग, बीमारी है कोविड-19, ठीक है। तो उसके साथ में मैंने आप लोग कई बार कंपेयर करके भी दिखाया है। तो इसके चलते अगर बात करेंगे जब भी आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जाए तो यहाँ पर SARS-CoV-2 जो है बेसिकली वो वायरस का नाम है और कोविड-19 बीमारी का नाम है, ठीक है। तो यहाँ पर ये ऑलरेडी चाइना में 2002 के एयरफेयर में देखने को मिल चुकी थी। तो यहाँ पर लगभग 30 कंट्री में फैली थी यहाँ पर। तो यहाँ पर पहले ऑलरेडी आ चुकी है, तो बिल्कुल ऐसे जैसे वर्ल्ड वॉर फर्स्ट था पहले, ठीक है, पर लेकिन जब पहले हुआ तो उसको वर्ल्ड वॉर फर्स्ट नहीं बोला गया था, उसको बस वर्ल्ड वॉर बोला गया था। जब सेकंड वाला हो गया तो पहले वाले को फर्स्ट बोल दिया, ऐसे आप लोग देख सकते हैं। एक किताब का नाम जरूर याद रखिएगा, इनविजिबल एम्पायर। आप लोग वायरस को देख नहीं पाते हैं ऐसा बोल सकते हैं, तो परनय लाल साहब के द्वारा ये किताब लिखी गई है, the natural history of virus. तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा अगर क्वेश्चन कल को बन जाए तो। अभी कई सारे ऐसे यहाँ पर वेरिएंट आप लोग को देखने को मिल रहे हैं दुनिया भर के। यहाँ पर ऑलरेडी जो वेरिएंट ऑफ कंसर्न की कैटेगरी में आ चुके हैं। हमारी कंट्री के अंदर ऑलरेडी डेल्टा ने काफी तबाही मचाई और कप्पा आप लोगों को देखने को मिला। तो इस तरीके से अलग अलग ये चीजें अभी निकल कर आ रही हैं, तो इसको लेकर लापरवाह बिल्कुल नहीं होना है। अगर लापरवाही बढ़ती तो फिर नुकसान भी देखने को मिल सकता है। तो ये बेसिक चीजें हैं जो कि आप लोग समझिएगा, ठीक है।
इसी के साथ में यहाँ पर अगर बात की जाए तो एक तरीके से यहाँ पर कई सारी और भी इशू देखने को मिलेंगे। यहाँ पर अरविंद केजरीवाल साहब जो है वो बिल्कुल शाम दाम दंड भेद लगाकर अभी जो है गुजरात के इलेक्शन पे जुट गए, तो चरखे वगैरह भी काते जा रहे हैं। तो देखते हैं क्या कंडीशन यहाँ पर निकल कर आती है, ठीक है। अभी यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। मैंने बोला था यहाँ पर कि एक आर्टिकल बच गया है, उसको हम लोग संडे में देख लेंगे, तो वो आर्टिकल भी मैं आप लोगों को यहाँ पर कवर करूंगा। अभी न्यू क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के बारे में बात की जा रही है, तो पूरा आर्टिकल है यहाँ पर। ये श्रीलंका के अंदर क्या इमरजेंसी चल रही है वो मैंने आप लोगों को बताई है कि श्रीलंका के अंदर आज के में सिचुएशन जो है वो काफी ज्यादा खराब हो चुकी है। कई सारे मायनों में आप लोग यहाँ पर इसको देख सकते हैं। मतलब कि जैसे कि मैंने अभी बताया श्रीलंका के अंदर में यहाँ पर इन्फ्लेशन काफी ज्यादा हो चुके हैं, वहां पर क्राइसिस है, वहां पर इंडिया ने हालांकि हेल्प भी कर रहे हैं यहाँ पर लेकिन श्रीलंका जो है वहां पर टूरिज्म सेक्टर काफी ज्यादा बर्बाद हो गया था और सिचुएशन तो वहां से खराब हुई थी। आप लोगों को याद होगा ईस्टर संडे वाले दिन जब बॉम्ब ब्लास्ट होता 2019 में, टेररिस्ट अटैक जो बोला गया था, वहां से कंडीशन खराब होनी स्टार्ट हुई। फिर आगे कोविड-19 ने काम खराब कर दिया, इलेक्शन हुए उसके चलते भी यहाँ पर लग रहा था सिचुएशन सुधरेगी, फिर वो नहीं सुधरी। यहाँ पर आज के में उधारी इतनी है कि यहाँ पर श्रीलंका की पूरी की पूरी इकोनॉमी जो है वो गिरवी रखी हुई है। लोगों के पास में जो एलपीजी सिलेंडर, केरोसिन गैस, खाने पीने के ब्रेड बटर भी लोगों को अपने बच्चों को खिलाने के लिए यहाँ पर पैसे नहीं है, इतना ज्यादा महंगा देखने को मिल रहा है। इंक्लूडिंग इंडिया ने अगर बात करें यहाँ पर अभी इंडिया के द्वारा यहाँ पर 2.4 बिलियन की यहाँ पर अभी हेल्प भी की गई, चाइना भी यहाँ पर हेल्प कर रहा है, पर लेकिन रियलिटी में सिचुएशन इतनी ज्यादा खराब हो चुकी है कि अभी यहाँ पर हेल्प करने से भी रिजल्ट निकलता हुआ नजर नहीं आ रहा है अभी, इसीलिए यहाँ पर इनके द्वारा इमरजेंसी भी डिक्लेयर की गई देश के अंदर में। तो वो सारे इश्यूज हैं यहाँ पर टाइम टू टाइम अभी आप लोगों को देखने को मिलते रहेंगे। तो ये एक ओवरव्यू हो गया, ठीक है। इसी के साथ में यहाँ पर रसिया जो है वो हमारे साथ में व्यापार कर रहे हैं, तो हम लोग बेसिकली रूबेल में व्यापार कर रहे हैं। तो इंडिया और रसिया के जो रिलेशन है वो अभी जो है काफी अच्छे लेवल पर देखने को मिले। और रसिया के जो अभी फॉरेन मिनिस्टर हैं जो कि यहाँ पर हमारी कंट्री पर थे, जिनका नाम था सेर्गी लावरोव, तो ये हमारी कंट्री पर विजिट में आए थे 1 अप्रैल को। तो यहाँ पर बातें की गई, तो यूक्रेन के साथ में अभी जो रशिया के जो इशू चल रहे हैं उसको साइड में रखते हुए रशिया के साथ में हम लोग अपने रिलेशन अच्छे बना रहे हैं। तो ये हमारी कंट्री के लिए काफी अच्छा भी है, आने वाले टाइम में काफी ज्यादा फायदा भी इसका आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो अभी मुद्दा क्या है, मुद्दा सीधा सीधा यहाँ पर ये कि रशिया जो है उससे हम लोग ऑयल खरीद रहे हैं क्योंकि ऑयल जो है वो हम लोग को सस्ता मिल रहा है रशिया से, ठीक है। आगे आने वाले टाइम में अगर नेचुरल गैस का हिसाब बैठेगा तो भी हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट रहेगा रशिया से। हम लोग इस अभी हम लोगों ने मैंने बात की मैन पोर्टेबल जो डिवाइस है अभी यहाँ पर हम लोग वो खरीद रहे हैं, तो उसके चलते अभी और फायदा देखने को मिलेगा। रशिया से हम लोग S-400 system खरीद रहे हैं, पर लेकिन सारी बातें क्या है यहाँ पर, ये सारे जो भी हम लोग काम अब तक कर रहे थे हम लोग डॉलर में बेसिकली रशिया के साथ में अभी यहाँ पर डील कर रहे थे, पर लेकिन अभी यहाँ पर यूएसए ने बोल दिया कि मेरा डॉलर रशिया यूज नहीं करेगा। तो अब बात आ गई हम लोग डॉलर में नहीं करके अब रशिया से रूबेल और इसी के साथ में रुपी में व्यापार करेंगे। तो रशिया की जो रूबेल है और हमारी रुपी जो है उसमें व्यापार अभी आगे देखने को मिलेगा। रीजन क्या है, रीजन यहाँ पर और भी कई सारे हैं। अभी यूएसए हम लोग को थ्रेट भी दे रहे हैं कि काट सा लगा देंगे इंडिया के ऊपर, countering American adversaries through sanction है। तो ये बिल्कुल ऐसी बात होगी
कि मैं किसी इंसान से जो है चिढ़ रहा हूँ और पता चला मेरा दोस्त जो है उस इंसान के साथ में बेसिकली बातें कर रहा है, तो मैं बोलूँ कि उसके साथ में बातें करेगा तो मैं तेरे साथ में बातें करनी छोड़ दूंगा। ये क्या तरीका हो गया यार, उसकी भी जिंदगी है ना, तो ये सही तरीका नहीं है। रसिया से हम आज के डेट में हर एक लेवल पर काम कर रहे हैं, जैसे कि MiG-29 fighter हो गए, सुखोई हो गए, ये सारे हम लोग रसिया से खरीदते हैं। तो रसिया हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट है, पर लेकिन सबका पेमेंट अब तक डॉलर में हुआ करता था। अभी आने वाले टाइम में अभी पेमेंट जो है वो आप लोग को होता हुआ नजर आएगा रुपी में और रूबल में। अभी रसिया के साथ में बात करें तो मैंने सिपरी की रिपोर्ट के बारे में आप लोगों को बताया था, आप लोगों को याद होगा। तो इसके बारे में आप लोगों को बताता हूँ, इसको बोलते हैं Stockholm International Peace Research Institute. तो इंडिया का जो डिफेंस है उसमें काफी लार्ज स्केल पर रसिया का आप लोगों को रिप्रेजेंटेशन देखने को मिलेगा। काफी लार्ज स्केल पर रसिया से हम लोग सामान खरीद रहे हैं। पहले तो 50% से ज्यादा हम लोग खरीदते थे, अभी अगर बात करेंगे इंडिया ने जो इंपोर्ट किया है वो ड्रॉप हो गया है, थोड़ा सा नीचे आ गया यहाँ पर, लेकिन फिर भी रसिया जो है काफी हद तक हम रसिया के ऊपर डिपेंडेंट है। तो ये समझ सकते हैं। तो अब आने वाले टाइम में सारे जो व्यापार होंगे वो आप लोगों को बेसिकली डॉलर में नहीं रुपी और रूबल में देखने को मिलेंगे। इसी के चलते यहाँ पर रसिया खुद भी बोल रहा है, G7 country को बोल दिया कि अगर तुमको चाहिए कि मेरे से गैस लेनी है तो मुझे डॉलर नहीं रूबल में व्यापार करेंगे। तो आने वाले टाइम में सैंक्शन से बचने की कोशिश की जा रही है इंडिया के द्वारा और रशिया के द्वारा, ऐसा कोई रूट खोजने की कोशिश भी यहाँ पर की जा रही है, ठीक है। तो ये बेसिक चीजें आप लोग को देखने को मिल रही है। नीचे वाला जो आर्टिकल है ये मैंने कल ही डिस्कस किया है काफी डिटेल में और काफी तसल्ली में। थोड़ा सा कल की वीडियो एक बार आप लोग देख लीजिएगा बिम्स्टेक के बारे में कहां से निकल कर आया, अभी बिम्स्टेक के द्वारा क्या क्या नए एक तरीके से चीजें ली गई हैं और बिम्स्टेक देखिए क्यों इंपॉर्टेंट हो जाता है, वो सारी बातें मैंने काफी डिटेल में आप लोगों से डिस्कस की है। बिम्स्टेक के अंदर कौन कौन सी कंट्री है ये आप लोगों को बताना है, देखता हूँ कौन कौन सी आंसर देता है। अभी यहाँ पर सबसे बड़ा जो मुद्दा निकल कर आ रहा है बिम्स्टेक के बारे में वो है देखिए रीजनल कनेक्टिविटी का। आप लोग एक बात बोल सकते हैं, सिक्योरिटी और इकोनॉमी जो है वो एक साथ साथ में चलती है। अभी कई सारी कंट्री ये बोल रही है कि इकोनॉमी के ऊपर फोकस दो, सिक्योरिटी तो चलती रहेगी, पर लेकिन सिक्योरिटी और इकोनॉमी एक साथ में चलेगी, क्योंकि अगर सिक्योरिटी नहीं होगी तो कोई हमारे देश में आकर बेसिकली इन्वेस्टमेंट नहीं करेगा। आज के में हम बोलने लगूं किसी कंपनी को जा यूक्रेन में जाकर इन्वेस्टमेंट कर, वो कहेगा दिमाग खराब हो गया क्या, यूक्रेन में इन्वेस्टमेंट करके हमारे पैसे फंसवाओगे। तो यही बात है, तो सिक्योरिटी जहां पर अच्छी खासी होगी वहां पर इकोनॉमी आप लोगों को पनपती हुई भी नजर आएगी। तो यहाँ पर सिक्योरिटी को इसीलिए ज्यादा ध्यान में दिया जा रहा है यहाँ पर, लेकिन उसके साथ में सिक्योरिटी और इकोनॉमी के साथ में कनेक्टिविटी काफी बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। तो याद रखिएगा, अभी अगर बात करें इंडियन जो बेसिकली इंडियन ओशन के साथ में, खासकर बे ऑफ बंगाल के साथ में, यहाँ पर साउथ चाइना सी कनेक्ट होता है। तो ये पर्टिकुलर जो रीजन आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। अभी यहाँ पर ही हम लोग क्या कर रहे हैं, यही पर्टिकुलर रीजन में हम लोग यहाँ पर बिम्स्टेक आप लोगों को देखने को मिल रहा है। तो आने वाले टाइम में अगर ये एरिया के साथ में हमारे अच्छे रिलेशन होते हैं तो कई सारे एरिया में हम लोग को फायदा देखने को मिलेगा। स्ट्रेटेजिकली भी ये काफी इंपॉर्टेंट लोकेशन हो जाती है। चाइना का दबदबा होता जा रहा है यहाँ पर इंडियन ओशन में, तो उसको भी टैकल करने में यहाँ पर हेल्प मिलेगी। तो उसके चलते यहाँ पर ये सारी बातें जो है आप लोग समझ सकते हैं। तो ये काफी एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है जिसके बारे में याद रखिएगा। और बेसिक इन्फॉर्मेशन मैंने बताई थी कि क्या क्या चैलेंज है। चाइना का चैलेंज है, इसी के साथ में कि कंट्री जो है जो साथ में उनको लगता है कि इंडिया जो है वो एक तरीके से ना बिग ब्रदर का रोल प्ले कर सकता है, तो वो सारे इश्यूज आप लोगों को मैंने बताई दी थी।
तो थोड़ा सा टाइम लगेगा, लगभग 10-15 मिनट के करीब। कल का आर्टिकल देख लेना और यहाँ से क्वेश्चन भी बनने के चांस हो सकते हैं, क्योंकि इंडिया जो है वो बेसिकली आज के डेट में जो सार्क को छोड़कर वो बेसिकली बिम्स्टेक के पीछे लगा हुआ है, ठीक है। तो ये भी काफी बड़े इश्यूज आप लोगों को देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो ये थी बेसिक बातें। अब बात करेंगे न्यू क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के बारे में। काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है यहाँ पर, जुडिशरी के साथ में आप लोग इसको देख सकते हैं। अभी हमारी कंट्री में इसके लिए यहाँ पर क्यों न्यूज में है वो मैं भी आप लोगों से बातें करूंगा। अभी यहाँ पर क्रिमिनल जस्टिस के बारे में अगर बात करें तो क्या क्या चीजें हैं, क्या क्या इश्यूज हैं, वो मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। नॉर्मली अगर बात करें हमारी कंट्री में जो क्रिमिनल लॉ के चलते आप लोगों को देखने को मिलेगा, इंडियन पीनल कोड है, भारतीय दंड संहिता, इसी के साथ में कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर है, यानी कि अगर किसी ने कोई हरकतें कर दी है तो फिर कैसे आइडेंटिफाई करना है कि उस इंसान ने हरकतें की है, तो उसको आइडेंटिफाई किया जाता है, ठीक है। इसी के साथ में इंडियन एविडेंस एक्ट है कि क्या क्या सबूत है यहाँ पर, उसके बेस पर काम किया जाता है। तो यहाँ पर ये सारे जो भी चीजें आप लोगों को देखने को मिलती हैं तो इसके तहत हम लोग काम कर पाते हैं। गवर्नमेंट के द्वारा इनिशिएट किया गया अमेंडमेंट करने के लिए इस पूरे प्रोसीजर के अंदर में। अभी यहाँ पर बात करें तो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर जो है वो सजेशन दे रही है यहाँ पर किस तरीके से यहाँ पर चीजों को लेकर चला जाए, ठीक है। तो वेरियस स्टेक होल्डर हैं, जैसे गवर्नर हो गए, चीफ मिनिस्टर हो गए, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हो गए, या फिर यहाँ पर chief justice of various high court हो गए। तो यहाँ पर अलग अलग एरिया पर आप लोग यहाँ पर सजेशन देखने को मिलेंगे। इसी के साथ में यहाँ पर पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी की रिपोर्ट के बारे में बात की जाए तो वहां से भी निकल कर आता है कि क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम जो है उसके अंदर कुछ ना कुछ चेंज यहाँ पर करना चाहिए। क्या ये आज से है? नहीं, ये बाबा आदम के जमाने से हमारे देश में चलता हुआ आप लोगों को नजर आएगा। इसके बारे में बात करें तो यहाँ पर कोडिफिकेशन के बारे में बात की जा रही है क्रिमिनल लॉ के बारे में, जो यहाँ पर ब्रिटिश टाइम पर यहाँ पर ये बनाया गया था। अगर बात करें तो यहाँ पर लॉर्ड थॉमस, जिनका नाम था यहाँ पर बेबिंगटन मैकॉले, तो इनके बारे में आप लोगों ने सुना भी होगा, लॉर्ड मैकॉले। तो 21वीं सेंचुरी में यहाँ पर इंडियन पिनल कोड जो है उसकी नींव इनके द्वारा रखी गई थी, जिसको आप लोग भारतीय दंड संहिता भी बोलते हैं, 1860 का, ठीक है। इसी के साथ में कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर जो है वो 1973 का है, हमारे द्वारा बनाया गया है, और इंडियन एविडेंस एक्ट जो है 1872 का है, वो भी अंग्रेजों के द्वारा ही बनाया गया है। तो बहुत सारी चीजें ऐसी हैं आज के डेट में आप लोगों को देखने को मिलेगी कि रिक्वायरमेंट है कि इनके अंदर चेंज किया जाए। तो यहाँ पर अभी कैसे रिलेशनशिप होनी चाहिए सिटीजनशिप की और इसी के साथ में स्टेट की, तो वो होना चाहिए। हमारे देश में देखिए क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो क्या है, जो सबसे ज्यादा इरिटेट करने वाली चीज भी है, हम लोग अगर किसी ने कोई गलत काम कर दिया, मान लीजिए कोई लड़की है उसके साथ में किसी ने कोई छेड़खानी की, ठीक है, या फिर किसी इंसान को यहाँ पर किसी ने गोली मार दी, उसका हाथ कट गया, ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे, क्रिमिनल के पीछे पड़ जाते हैं पूरा कि इसने गोली मार दी, इसने लड़की के साथ में छेड़खानी कर दी, मतलब पूरा फोकस 100% फोकस यहाँ पर 100% या 99% फोकस इसके ऊपर रहेगा, ओनली 1% फोकस इसके ऊपर रहेगा। यानी कि इसका हाथ कट गया, ठीक है, इस लड़की के साथ में छेड़खानी करी, किसी के साथ में रेप हो गया, उसके ऊपर फोकस नहीं है, पूरा जो है क्रिमिनल के ऊपर फोकस है, उसको लेकर जाओ जेल में डालो, वो करो सारा काम, वो सही है, थोड़ा इनके ऊपर ही फोकस करो ना, क्योंकि ये तो वनरेबल बन गए।
इनकी कहानी बहुत ज्यादा खराब हो गई है, तो उसके ऊपर फोकस देने की जरूरत की बात की जा रही है कि इनको भी साथ में लेकर चलना है। इवन इनकी गवाही भी कई बार गवाही नहीं मानी जाती है, तो इतनी वनरेबिलिटी यहाँ पर बन जाती है, उससे आप लोग समझ सकते हैं। एक कमेटी बनाई गई थी जिसका नाम याद रखिएगा, इसको बोलते हैं बेसिकली मलिमत कमेटी। मलिमत कमेटी के द्वारा 2003 में यहाँ पर रिपोर्ट सबमिट की गई थी और उसने वही बात बोली थी कि हम लोग को देखिए थोड़ा सा फेवर करना चाहिए एक तरीके से। हम लोग क्या कर रहे हैं आज के डेट में, अपना बेसिकली पूरा फोकस दे रहे हैं उसके किसकी तरफ को दे रहे हैं, जो कि यहाँ पर हरकतें करके गया उसकी तरफ को दे रहे हैं, जिसके साथ में हरकतें हुई हैं उसकी तरफ को हम लोग फोकस नहीं दे रहे हैं, तो उसके ऊपर भी हम लोग को फोकस देकर चलना पड़ेगा थोड़ा सा। इसी के साथ में यहाँ पर माधव मेनन कमेटी आप लोगों को देखने को मिली 2007 में, उसके द्वारा भी कई सारी चीजें सजेस्ट की गई कि एक तो बाबा आदम के जमाने का कानून आप लोग लिए बैठे हो, इसके अंदर चेंज करो, कुछ अच्छी अच्छी चीजें लाओ। कई बार इफेक्टिवनेस नहीं है इसके अंदर में, केस दुनिया भर के पेंडिंग पड़े हुए हैं, लगभग मैंने बताया 2.5 करोड़ के करीब केस पेंडिंग पड़े हुए हैं, ठीक है, बहुत सारे अंडर ट्रायल है, इन्वेस्टिगेशन प्रॉपर वे में नहीं चल रही है, तो इसके अंदर आप लोगों को रिफॉर्म लाने की जरूरत है। तो हमारी कंट्री में बहुत सारे तो आप लोग ऐसे केसेस देखने को मिलते हैं कि भाई साहब केस चल गया, अब पता नहीं आगे क्या होने वाला है, तो ये है कि राम भरोसे चीजें चल रही है। तो ये चीजें राम भरोसे कब तक चलानी है तो ये हम लोग को समझना पड़ेगा, क्योंकि अगर ये चीजें हम लोग नहीं सुधारेंगे तो फिर आने वाले टाइम में आप लोगों को बहुत सारी दिक्कतें देखने को मिलेगी। तो उसके ऊपर फोकस देना है, तो उसके ऊपर हम लोग को काम करना पड़ेगा। नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के हिसाब से भी अगर मैं आप लोगों से बात करूं, 67 के करीब जो टोटल प्रिजनर है वो अंडर ट्रायल है। समझ रहे हैं, मोटे मोटे तौर पर 70% लोग जो है वो जेल में अंडर ट्रायल है, उनके पता नहीं कब केस चलेगा और कब चीजें निकल कर आएंगी। तो ये सारी चीजें हम लोग को सोचनी चाहिए, इसके चलते जो सोल्यूशन है उनके ऊपर हम लोग को गौर फरमाना चाहिए, वरना ये दिक्कतें इतनी ज्यादा बढ़ती नजर आ रही है जिसके चलते बहुत सारे इश्यूज और देखने को मिलेंगे। इसी के साथ में यहाँ पर जो हम लोग को फोकस देना चाहिए जैसे विक्टिम की प्रोटेक्शन के बारे में, ठीक है, तो विक्टिम प्रोटेक्शन प्लान के बारे में बात की जाती है, ठीक है। इसी के साथ में विक्टिम का इंपैक्ट होना चाहिए स्टेटमेंट का, कि उसी के साथ में रेप हो रहा है उसी की स्टेटमेंट ढंग से नहीं मानी जा रही है, कोई और सबूत खोजते हैं, ठीक है। पार्टिसिपेशन के बारे में बात करें तो यहाँ पर एक तरीके से जो इंक्रीज होना चाहिए victim participation in criminal trial, कि हाँ उससे भी पूछा जाए, उसकी बातें मानी जाए, मुआवजे के बारे में बात की जाए या फिर उसके बेसिकली उसकी बहाली के बारे में बात की जाए, उसके ऊपर फोकस देना चाहिए, ठीक है। इसी के साथ में अगर बात करें यहाँ पर एक तरीके से पनिशमेंट के बारे में देखते तो किस तरीके से पनिशमेंट होना चाहिए अगर कोई ऐसी हरकतें कर रहा है, इंडियन पीनल कोड सीआरपीसी को कैसे यूटिलाइज करना चाहिए, और अगर जो क्रिमिनलिटी के बारे में बात करें कैसे क्रिमिनलाइजेशन होना चाहिए, तो उसके लिए भी यहाँ पर एक साइंटिफिक बेस होना चाहिए, ऐसे नहीं कि हवा में तीरबाजी चल रही है। तो ये कहने का मतलब यहाँ पर यह हमारी कंट्री में ये जो मुद्दा है ये काफी थोड़ा सा वैसा देखने को मिलेगा जिसके ऊपर हम लोग को काम करने की बात की जाती है। तो जरूरी है कि इसके अंदर रिफॉर्म लेकर आए, तो इसी के चलते अभी यहाँ पर ये न्यूज में है। तो ये आर्टिकल जो है ये एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल बन जाता है। इसका मैंने सोचा था आप लोगों से पहले डिस्कस करूं, लेकिन फिर मुझे पता था कि संडे में टाइम मिल जाएगा तो संडे में डिस्कस कर लेंगे। तो आज ये आर्टिकल जो है मुझे टाइम मिला तो मैंने कवर कर लिया। तो इस तरीके से देखिए कोई भी आर्टिकल आप लोगों का छूटता नहीं है, तो आप लोगों को थोड़ा सा ध्यान रखना है, बाकी तो सारी चीजें कंप्लीट होती रहती है, ठीक है। कैग यानी कि controller and auditor general of India के बारे में बात की जा रही है। बोला गया कि कुछ ना कुछ दिक्कतें देखने को मिली जब बंगाल के अंदर में फ्लड आई तो वहां पर किस तरीके की चीजों को यूटिलाइज किया गया।
तो controller auditor general of India CAG जो है ये हमारी कंट्री में पैसा जब तक खर्च नहीं हुआ तब तक कुछ नहीं बोलते हैं, पैसा खर्च करने के बाद में यहाँ पर ये पिक्चर में आता है। तो अभी देखते हैं क्या चीजें निकल कर आती हैं। कैग के बारे में आप लोग को पता होना चाहिए थोड़ा सा। तो कैग का चैप्टर आज आप लोग का होमवर्क है जो कि आप लोग को जाकर बेसिकली ये रिवाइज करना है, तो कैग के बारे में आप लोग पढ़िएगा, ठीक है। बाकी ये सुडोकू एक बच्चा कह रहा है सर सुडोकू पोस्ट नहीं करते हो तो ऐसा लगता है कि दिन अधूरा रह गया। <laughs> मैंने कहा अच्छा जी चलिए आप लोगों को पोस्ट कर दूंगा, इसको आप लोग देख लेना। कल के आंसर काफी अच्छे से दिए गए थे यहाँ पर। ओ तेरी, मेरा नाम नहीं रहा, मैंने कल पिन भी कर दिया था, इनका नाम मेरे याद नहीं रहा कट करना, ठीक है। मैंने बेसिकली मंडल कमीशन के बारे में पूछा था, अच्छे आंसर दिए गए हैं, ठीक है। ट्राइको के बारे में मैंने आप लोगों से पूछा था, तो यहाँ पर आप लोग देखते हैं काफी अच्छे से इनके द्वारा आंसर दिए गए हैं। मेरा नाम तो मतलब मैं भूल गया कट करना, कोई नहीं, जिनका ये आंसर दे रखे हैं उनको पता ही है कि उनके आंसर है, और मैंने उनका नाम भी कल की वीडियो के नीचे पिन कर दिया था। ट्राइको के बारे में मैंने आप लोगों से बातें की थी, तो यहाँ पर आप लोग समझ सकते हैं कि ट्राइको के अंदर 3 कंट्री देखने को मिलती है, ठीक है। तो प्रेजेंट टाइम पर यहाँ पर इंडिया भी इसके अंदर इंक्लूडेड है, इंडोनेशिया इंक्लूडेड आप लोगों को देखने को मिलेगा, और इटली, जिनके बारे में मैंने आप लोगों से बातें की थी, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। यहाँ पर बाकी की BBIN के बारे में बात की थी, तो यहाँ पर बांग्लादेश, भूटान, इंडिया और नेपाल आप लोगों को देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। इसी के साथ में यहाँ पर इंद्र कुमार गुजराल जो है उनके बारे में मैंने आप लोगों से बात की थी, काफी इंपॉर्टेंट पॉलिटिशियन थे और 12th जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, जिनके द्वारा गुजराल डॉक्ट्राइन के बारे में हम लोग बातें करते हैं। तो कई सारी ऐसी चीजें हैं इनके बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है। मंडल कमीशन के द्वारा ओबीसी रिजर्वेशन दिया गया था 27%, ये याद रखिएगा। ये बेसिकली रिकमेंडेशन दी गई थी जो इंप्लीमेंट किया गया 1992 में। मंडल कमीशन के बारे में आप लोगों ने सुना ही है। 9 ऐसे स्टेट है जो कि हमारी कंट्री में बॉर्डर एरिया टच करते हैं, जो मैं आप लोगों को कई बार बता चुका हूं, जिनके बारे में कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। जैसे गुजरात हो गया, महाराष्ट्र हो गया, गोवा, कर्नाटका, इसी के साथ में केरला, तमिलनाडु, यहाँ पर हो गया आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और वेस्ट बंगाल। तो टोटल 9 है, ईस्टर्न साइड में 4 है और वेस्टर्न साइड में 5 राज्य आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेंगे, ठीक है, ये याद रखिएगा। और 4 यूनियन टेरिटरी है, दमन एंड दीव हो गया, इसी के साथ में पुदुचेरी हो गया, ठीक है, अंडमान निकोबार हो गया और लक्षद्वीप हो गया। तो ये यूनियन टेरिटरी भी आप लोग यहाँ पर देखने को मिलती है, ओके। तो कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। बाकी क्वेश्चन पूछे थे, इनके आंसर है यहाँ पर, ठीक है, ये सारे हो गए, मैंने आप लोगों को क्वेश्चन के आंसर दे दिए थे। और इसी के साथ में यहाँ पर basically arm force special power act के बारे में बातें पूछी गई थी, कौन सा सेक्शन क्या क्या काम करता है, तो सेक्शन मैंने आप लोगों को 3, 4 और 7 पढ़ाए थे, ठीक है। तो डिक्लेयर करना डिस्टर्ब एरिया को सेक्शन 3 में आते हैं। पावर सर्च स्केयर करना है, किसी को अरेस्ट करना है, कहीं पर भी कोई अपने हिसाब से काम कर सकती है 4 में। और साथ ही में यह आता है कि कल को चलकर अगर कोई भी हमारी कंट्री में अगर आर्मी के खिलाफ कुछ एक्शन लेना चाहता है तो सेंट्रल गवर्नमेंट से परमिशन लेनी पड़ेगी। तो ये काफी इंपॉर्टेंट सेक्शन यहाँ पर हो जाते हैं, ठीक है। तो कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। तो कैसा रहा आज का डिस्कशन जरूर बताएगा। पीडीएफ जाकर टेलीग्राम से डाउनलोड कर लेना, सारी चीजें इकट्ठी मिल जाती है। और इसी के साथ में आप लोगों को एथिक्स का एक क्वेश्चन भी दूंगा मैं लिखने के लिए, तो उसको भी आप लोग अटेम्प्ट कीजिएगा। तो आज के लिए यहीं पर लेक्चर समाप्त करते हैं। बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करार। मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।